Welcome back to Nayanshri Classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। आज का ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है क्योंकि इस सिंगल वीडियो में आपको जनरल अवेयरनेस के सभी के सभी टॉपिक जो आपके सिलेबस में मेंशन किए गए हैं UP triple S C PET परीक्षा के, वो सभी टॉपिक मिलने वाले हैं। यानी कि इसी सिंगल वीडियो में आपका पूरा जनरल अवेयरनेस कवर होने वाला है। इस वीडियो में आपको क्या-क्या मिलने वाला है मैं आपको एक शॉर्ट व्यू दे देती हूँ। सबसे पहले हम विश्व संगठन और उनके मुख्यालय पढ़ने वाले हैं, भारत के पड़ोसी देश पढ़ेंगे, देश राजधानी एवं मुद्रा पढ़ेंगे, भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश पढ़ेंगे और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस पढ़ेंगे, पर्यटन स्थल पढ़ेंगे, भारत की कला एवं संस्कृति पढ़ेंगे, भारत एवं विश्व के खेल पढ़ेंगे, भारतीय अनुसंधान संगठन पढ़ेंगे, प्रसिद्ध पुस्तकें और लेखक पढ़ेंगे, पुरस्कार एवं विजेता पढ़ेंगे और जलवायु परिवर्तन एवं पर्यावरण पढ़ेंगे। तो मेहरबान कदरदान, आप अपनी पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठिएगा। जो चीज़ें आपको नहीं आती हैं उनको नोट करिएगा और जो आपको आता है उसको आपको नोट नहीं करना है। सो आइए शुरुआत करते हैं इस महासंग्राम की। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं विश्व संगठन और उनकी मुख्यालय यानी कि वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन एंड उनके हेडक्वार्टर्स। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है विश्व व्यापार संगठन का है कि विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ पर है। तो पहले तो आप इसका इंग्लिश में नाम जान लीजिए, हिंदी में तो आपने देख लिया विश्व व्यापार संगठन, पर डब्ल्यू टी ओ को इंग्लिश में हम कहते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। क्या कहते हैं? World trade organisation, world trade trade organisation, O R G A N I Z A T I O N, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अगर हम बात करें डब्ल्यू टी ओ की, तो डब्ल्यू टी ओ की जो स्थापना हुई थी वो 1995 में हुई थी। कब हुई थी? 1995 में हुई थी। इनके हेडक्वार्टर जेनेवा में है, यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, तो याद रखिएगा इनकी हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगर हम बात करें इनके अध्यक्ष या महासचिव की, तो इनके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में वो आपके ओकोंजो इवेला हैं। कौन है? ओकोंजो इवेला हैं। याद रखिएगा आपके जो ओकोंजो इवेला हैं वर्तमान में इनके क्या हैं? अध्यक्ष हैं। और ये कहाँ के हैं? तो याद रखना है आप लोगों को, ये नाइजीरिया के हैं। कहाँ के हैं? नाइजीरिया के हैं, ठीक। अब आपसे ये पूछा जा सकता है कि आपके सदस्य संख्या कितनी है, तो डब्ल्यू टी ओ में देशों की सदस्य संख्या 164 है। कितनी है? 164, जिसमें से सबसे लास्ट वा यानी कि 164 वा जो आपका कंट्री है वो कौन सा है? तो याद रखिएगा 164 वा जो इनका सदस्य बना है वो आपका बना है अफगानिस्तान। क्या बना है? अफगानिस्तान। तो इतनी जानकारी आपको प्रत्येक जो है आपके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में याद रखनी है। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी कि जो क्वेश्चन है सिर्फ उसी का आंसर ना देके अगर जिस चीज़ के बारे में पूछा गया उसका सारा हम यहाँ पर पढ़ें, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। अभी मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एस सी ओ की स्थापना कब हुई थी? अगर हम बात करें एस सी ओ की, तो शंघाई सहयोग संगठन की जो स्थापना की गई थी वो 2003 में की गई थी। कब? 2003 में की गई थी। हेडक्वार्टर्स इनके कहाँ पर हैं? तो इनके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो बीजिंग चाइना में है। कहाँ पर हैं? बीजिंग चीन में इनके हेडक्वार्टर्स हैं।
ठीक, अगर मैं आपसे पूछूं इनके महासचिव कौन है, तो वर्तमान में इनके जो महासचिव हैं वो आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है आपसे वर्तमान में इनके महासचिव हैं झांग मिंग। कौन है? झांग मिंग। ठीक है, उल्टा सीधा नाम याद रखिएगा तो आप समझ जाएंगे कि यही है इनका, ठीक है, सचिव। तो याद रखिएगा झांग मिंग जो है इन्हीं के सचिव, महासचिव का नाम है। साथ ही साथ इनके जो सदस्य देश हैं वो कितने हैं, तो नौ आपके सदस्य देश हैं। कितने हैं? नौ। अगर मैं पूछूं इनका नौवां सदस्य कौन सा बना है, तो आपका आंसर क्या होगा? नौवां सदस्य जो इनका बना है ईरान बना है। कौन? ईरान। याद रखेंगे आप लोग, ये लेटेस्ट है तो आपको याद रखना है कि नौवां इनका जो सदस्य बना है वो ईरान बना है। अब आपका आपका आंसर मिल गया होगा, 2003 में स्थापना हुई थी एससीओ की। ओके, मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। समझ में आ रहा है आप लोगों को? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में, एनडीबी के बारे में कि एनडीबी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है। तो ये तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है न्यू डेवलपमेंट बैंक। आइए इनके बारे में देख लेते हैं थोड़ा। अगर मैं आपसे पूछूं न्यू डेवलपमेंट की स्थापना कब हुई थी, तो 2014 आपको याद रखना है। ठीक है, मैं बार बार स्थापना, हेडक्वार्टर, अध्यक्ष नहीं लिखूंगी, ये अपने आप से समझ जाना कि 2014 लिखा है तो ये स्थापना है, लेकिन आपको लिखना है। ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूं हेडक्वार्टर्स इनके कहाँ पर हैं, तो इनके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो संघाई में है। कहाँ पर है? संघाई। संघाई कहाँ पर है? तो ये आपके चीन में है। संघाई चीन में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। अगर मैं पूछूं इनके सदस्य देश कितने हैं, तो आपको याद रखना है एनडीबी के जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या नौ है। कितनी है? नौ है, जिनमें से नौ बार यानी कि सबसे लास्ट बार जो सदस्य बना है, जो लेटेस्ट है, वो आपका कौन सा है, तो वो आपको याद रखना है मिस्र बना है। कौन बना है? मिस्र बना है। अब यहाँ से आपसे पूछा क्या गया था कि वर्तमान में इनके अध्यक्ष कौन है एनडीबी के, तो इनके वर्तमान में अध्यक्ष हैं मार्कोस ट्राइजो। कौन है? मार्कोस ट्राइजो। याद रखिएगा मार्कोस ट्राइजो, मार्कोस ट्राइजो। आपको ऑप्शन दिख ही गया होगा आप तो, तो आपका सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। समझ गए आप लोग? मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे एक संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो पहले तो यूएनओ के बारे में ही जान लेते हैं, तब तो हम हेडक्वार्टर बता पाएंगे। यूएनओ का पूरा नाम क्या है? आपने हिंदी में देख लिया, संयुक्त राष्ट्र संघ। इंग्लिश में क्या कहेंगे इनको? United Nations Organisation. क्या कहेंगे? United, U N I T E D, Nations, N A T I O N S, Nations Organisation, O R G A N I S A T I O N. ठीक है, अब आप लोगों को कई जगह लगता होगा कहीं पर एस लिखते हैं, कहीं पर जेड लिखते हैं, तो देखिए आप दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है हेडक्वार्टर, तो पहले हम ये देख लेते हैं कि आपके यूएनओ की स्थापना कब हुई थी। तो यूएनओ की स्थापना आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इनकी स्थापना जो आपकी हुई थी 1945 में हुई थी। कब? 1945 में हुई थी। अगर मैं बात करूं हेडक्वार्टर की, तो इनके हेडक्वार्टर्स जो हैं कहाँ पर हैं वर्तमान में? न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क कहाँ पर है? अमेरिका में है। ठीक, न्यूयॉर्क अमेरिका में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। अगर मैं आपसे पूछूं महासचिव कौन है, तब आप क्या कहेंगे? तब आपका आंसर होगा एंटोनियो गुटरेस। कौन है? एंटोनियो गुटरेस हैं, एंटोनियो गुटरेस।
गुटरेस, याद रखेंगे आप लोग। और इनका जो सदस्य देश हैं, टोटल इनके जो सदस्य देश हैं वो nine one nine one ninety three हैं। इनमें से सबसे लास्ट बार जो बना है वन नाइन्टी थ्री बार, लास्ट बार का है या लेटेस्ट का है, तो आपका बना है दक्षिण सूडान। कौन बना है? दक्षिण सूडान बना है आपका सबसे लास्ट कंट्री। तो आपको ये भी याद रखना है, पूछा जा सकता है आप आपसे लास्ट भी, और ये भी पूछा जा सकता है कि यूएनए का जो है कितने सदस्य देश हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि इनके सदस्य देशों की संख्या कितनी है, वन नाइन्टी थ्री है। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में। सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कॉमनवेल्थ के बारे में है, so very very important. Commonwealth के बारे में पूछा ये गया है कि कॉमनवेल्थ के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर स्थित हैं, तो पहले कॉमनवेल्थ के बारे में जान लेते हैं। कॉमनवेल्थ की जो स्थापना हुई थी वो नाइनटीन थर्टी वन में हुई थी। कब? नाइनटीन थर्टी वन में हुई थी। अगर मैं पूछूं हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं, तो इनके हेडक्वार्टर्स लंदन यूके में है। कहाँ पर है? इनके हेडक्वार्टर्स लंदन यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम में है। ओके, इनके जो सदस्य देशों की संख्या है वो फिफ्टी सिक्स है, और फिफ्टी सिक्स बार जो इनका सदस्य देश बना है वो टोगो बना है। कौन बना है? टोगो। कौन सा? टोगो, टोगो। ठीक, अगर इनके जो महासचिव हैं वो पूछे जाएँ तो याद रखिएगा इनके वर्तमान में जो महासचिव हैं वो पेट्रिसिया जेनेट हैं। कौन है? पेट्रिसिया जेनेट, पेट्रिसिया जेनेट है। ठीक, पेट्रिसिया जेनेट। तो यहाँ पर आपसे पूछा क्या गया था? हेडक्वार्टर्स, तो आपका आंसर क्या होगा? लंदन, यानी कि थर्ड ऑप्शन। मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, समझ में आ रहा है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है, आपका एफ ए ओ के बारे में है। एफ ए ओ के बारे में ये पूछा गया है, खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ का मुख्यालय कहाँ पर है। सो आपको बताना है कि एफ ए ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ओके, एफ ए ओ यानी कि हिंदी में तो आपको पता ही है, इंग्लिश में भी आपको पता होना चाहिए, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। क्या? Food and food and agriculture, A G R I C U L T U R E, agriculture. अगर आपको लिखा हुआ समझ में नहीं आता है तो जो मैं बोलती हूँ उससे आप कनेक्ट करके लिख लिया करिए, ठीक है। Organisation, O R G A N I Z A T I O N, organisation. अब हम बात करते हैं एफ ए ओ की। किसकी? एफ ए ओ की। तो जो एफ ए ओ की स्थापना हुई थी वो नाइनटीन फोर्टी फाइव में हुई थी। कब? नाइनटीन फोर्टी फाइव में हुई थी। इनके हेडक्वार्टर्स रोम में है। कहाँ पर है? रोम। रोम कहाँ है? इटली में है। रोम इटली में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। और इनका जो सदस्य देश है इनकी संख्या तो वो वन नाइन्टी फोर है। कितनी है? वन नाइन्टी फोर है। अगर मैं आपसे पूछूं कि इनके वर्तमान में अध्यक्ष या महासचिव कौन है तो आपको याद रखना है क्यू डोंगू है। कौन है? क्यू डोंग्यू। क्यू डोंग्यू बड़ा अजीब सा नाम है, याद रखने में आसानी होगी, लेकिन जो अजीब से नाम होते हैं वो जल्दी याद होते हैं। क्यू डोंग्यू। तो आपको यहाँ पर पता चल गया हमारा रोम इटली में इनका हेडक्वार्टर है। ठीक, मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन एमनेस्टी इंटरनेशनल के बारे में है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना कब की गई थी। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल की जो स्थापना की गई थी वो नाइनटीन सिक्सटी वन में की गई थी। कब? नाइनटीन सिक्सटी वन में। हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? लंदन में है। कहाँ पर है? लंदन। लंदन कहाँ पर है? यूनाइटेड किंगडम में आपके हैं। तो यूनाइटेड किंगडम लंदन में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ सदस्य देशों की संख्या तो वन फिफ्टी आपको याद रखना है। ठीक है, अध्यक्ष महासचिव जिनके जरूरी हैं बस उन्हीं का याद रखना है, अननेसेसरली याद नहीं रखना। ठीक है, मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यूनेस्को के बारे में है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पहले तो आप यूनेस्को का पूरा नाम जान लीजिए क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यूनेस्को का पूरा नाम है यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल। कई लोग यहाँ पर एजुकेशन बोलते हैं तो एजुकेशनल होता है। United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, United Nations, जहाँ पर यूएन जुड़ा वहाँ तो यूनाइटेड नेशंस आपको करना ही है, ठीक है। United Nations N A T I O N S Nations Educational E D U C A T I C A T I O N A L educational comma scientific S C I E N T I F I C scientific and and cultural C U L T U R A L cultural organisation O R G A N I Z A T I O N organisation. Okay, UNESCO के बारे में आपने सबसे पहले ये देखना है कि इनका पूरा नाम क्या है। ओके, काफ़ी महत्वपूर्ण है यूनेस्को का पूरा नाम। अगर मैं आपसे पूछूं यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी, तो यूनेस्को की स्थापना जो है आपकी सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर, कब? Sixteenth of November nineteen forty five में स्थापना हुई थी। Sixteenth of November nineteen forty five आपको याद रखना है, 1945 में इनकी स्थापना हुई थी। कब? 1945 में। हेडक्वार्टर्स इनके कहाँ पर है यूनेस्को की? हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में है। कहाँ पर है? पेरिस फ्रांस, आपको याद रखना है, पेरिस फ्रांस में है। और मैं आपसे अगर पूछूं कि इनके अध्यक्ष या महासचिव कौन है, तो आपको याद रखना है आंद्रे एजोलो। कौन है? आंद्रे, आंद्रे अजोले। कौन है? आंद्रे एजोले इनके क्या है वर्तमान में अध्यक्ष हैं, ये फ्रांस के हैं। और 193 जो कंट्री हैं, कितनी? 193 कंट्री जो हैं इनकी क्या है सदस्य देश हैं, 193। तो आपको हेड इनके याद रखना है क्योंकि इनके हेड पूछे जा सकते हैं, आंद्रे एजोलो ये डायरेक्टर जनरल हैं। ओके, हेड आपको अध्यक्ष का मतलब समझना है, डायरेक्टर जनरल। ओके, समझ गए आप लोग? इतनी चीज़ें आपको याद रखना है। आंसर आपको मिल गया होगा। कहाँ पर है यूनेस्को का हेडक्वार्टर? देखिए पेरिस में है, तो आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। पेन का कलर मैं चेंज कर लेती हूँ, आई थिंक मैच हो गया इसी से डिट्टो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है नाटो के बारे में। तो नाटो का अंतिम जो सदस्य बना है वो कौन बना है? नाटो का अंतिम सदस्य बना, बन, बताना है आपको। पहले तो नाटो के बारे में जान लेते हैं। तो नाटो का पूरा नाम है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। क्या है? North Atlantic, N O R T H, North Atlantic A T L A N T I C, North Atlantic Treaty T R E A T T Y Treaty Organization O R G A N I S A T I O N, North Atlantic Treaty Organization Z A T I O N. ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Organisation, North Atlantic Treaty Organization. ठीक, तो पहले तो हम ये जान लेते हैं आपके नाटो की स्थापना कब हुई थी? 1949 में हुई थी। कब? 1949 में नाटो की स्थापना हुई। हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं? तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। कहाँ पर हैं? ब्रुसेल्स बेल्जियम। ब्रुसेल्स बेल्जियम में जो है इनके हेडक्वार्टर्स हैं, याद रखिएगा, Brussels, Brussels Belgium. Okay, Brussels Belgium में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। और अगर मैं आपसे पूछूं कि इनके जो महासचिव हैं वो कौन हैं, तो इनके जो वर्तमान में महासचिव हैं वो आप याद रखिएगा कि इनके वर्तमान में जो महासचिव हैं वो जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं। कौन, कौन है? Jens Stoltenberg, Stol, Stoltenberg, Stoltenberg.
और इनके जो सदस्य देशों की संख्या वो थर्टी है और इनका थर्टीवा जो सदस्य बना है वो कौन बना है? तो तीसवा जो इनका सदस्य बना है वो आपको याद रखना है। कौन बना है? उत्तरी मैसीडोनिया। कौन बना है? उत्तरी मैसीडोनिया, उत्तरी मैसीडोनिया। तो आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पर। ठीक, समझ गए आप लोग यहाँ पर। सो अभी मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करने से पहले मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप लास्ट में जो है वीडियो को लाइक कर दिया करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करिए। इतना आप लोग मेरे लिए कर देंगे तो मेरे लिए बहुत है। क्वेश्चन आपसे है कि वर्ल्ड बैंक में सदस्य देशों की संख्या कितनी है, किसमें? वर्ल्ड बैंक में। तो पहले तो वर्ल्ड बैंक के बारे में जान लेते हैं, स्थापना कब हुई थी। वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1945 में हुई थी। कब? 1945 में। हेडक्वार्टर्स अगर आपसे पूछे जाए तो इनके हेडक्वार्टर्स वॉशिंगटन डीसी में है। कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी इनके हेडक्वार्टर्स हैं। ओके, और अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन है, तब आप बताएंगे डेविड मालपास। कौन है? डेविड मालपास। तो आपको याद रखना है कि डेविड मालपास जी जो हैं वर्तमान में इनके क्या हैं? इनके हेड हैं डेविड मालपास। ठीक, और इनके जो सदस्य देशों की संख्या है वो 189 है। कितनी है? 189 है। और इनका 189 वां जो सदस्य बना है वो कौन बना है? नौरू बना है। कौन बना है? नौरू। ठीक, तो इतना आपको याद रखना है, 189 थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, समझ आया इतना? मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है आईएलओ के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में। आईएलओ यानी कि हिंदी में तो आपको पता ही है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। इंग्लिश में इनका क्या मतलब होता है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? International I N T E R N A T I O N L, international labour L A V O U R labour organisation O R G A N I Z A T I O N, international labour organisation. Okay, अगर मैं आपसे पूछूं कि आईएलओ की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा आईएलओ की स्थापना 1919 में हुई थी। कब? 1919 में। हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं? तो इनके हेडक्वार्टर्स जेनेवा में है। कहाँ पर? जेनेवा स्विट्जरलैंड में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। ओके, और अक्टूबर 2022 से जो इनके हेड होने वाले हैं वो कौन होने वाले हैं? गिलबर्ट, गिलबर्ट लिखिएगा, Gilbert Houngbo, Gilbert Houngbo, Gilbert Houngbo. सदस्य देशों की संख्या तो आपको याद रखना है 187 इनके सदस्य देशों की संख्या है वर्तमान में। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है। सार्क का जो मुख्यालय है वो आपसे पूछा गया है। तो पहले तो सार्क के बारे में जान लेते हैं कि सार्क का पूरा नाम क्या है। तो इस सार्क का पूरा नाम होता है South Asian Association for Regional Cooperation. Hindi में इनको दक्षेस कहते हैं। क्या कहते हैं? दक्षेस कहते हैं। तो याद रखिएगा, अगर आपसे दक्षेस कहा जाए तो आप कुछ अलग मत समझ लीजिएगा, दक्षेस सार्क कहा जाए वही है। सार्क जो है इंग्लिश वर्ड है ये इनका, ठीक। इंग्लिश में इनका पूरा नाम है South S O U T H South Asian A S I A N South Asian Association A double S O C I A T I O N South Asian Association for for Regional R E G I O N L Regional Cooperation C double O P E R A T I O N Cooperation. Okay, अगर मैं आपसे पूछूं कि जो सार्क हैं, सार्क की स्थापना कब हुई थी, तो सार्क की जो स्थापना है वो आपकी 1985 में हुई थी। कब हुई थी? 1985 में हुई थी। इनके हेडक्वार्टर्स काठमांडू में है। कहाँ पर हैं इनके जो हेडक्वार्टर्स हैं वर्तमान में? काठमांडू में। काठमांडू कहाँ पर है? ये नेपाल में है। नेपाल काठमांडू में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। सदस्य देशों की जो संख्या है वो आठ है। कितनी है? आठ। अब देखिए इनके जो आठ सदस्य हैं ये परीक्षा में कई बार पूछ लिए जाते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ सार्क का और आपको किसका याद रखना है, बिम्स्टेक का। सार्क, बिम्स्टेक और एक और है आपका क्वाड। इनके सदस्य देश आपको रट लेने हैं बिल्कुल, ये आपसे पूछे जाते हैं। सार्क मैं लिख देती हूँ यहाँ पर सार्क, और किसका याद रखना है आपको? सार्क का, बिम्स्टेक का, V I M S T E C, BIMSTEC का, और किसका आपको क्वाड का याद रखना है, क्वाड का। ये जो तीन है इनके तो आपको सदस्य देश जो हैं वो बिल्कुल रट लेने हैं, ठीक है। इनके आठ हम देख लेते हैं सबसे पहले सार्क के। तो सार्क के जो आठ हैं देश, इनमें सबसे पहले आपका प्यारा भारत, कौन है? प्यारा भारत है आपका। पाकिस्तान भी है, ठीक है, कौन है? पाकिस्तान है। और क्या है? बांग्लादेश है, बांग्लादेश है। और क्या है? श्रीलंका है। मैं जल्दी जल्दी लिख रही हूँ, ठीक है, बहुत लंबा वीडियो होने वाला है तो इतना एनर्जी बचाना पड़ेगा मुझे। नेपाल है, मालदीव, मालदीव भी है, भूटान है, ठीक है, भूटान। कितने हो गए गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और बचा है। तो एक और जो है आपका अप्रैल 2007 में, कब? अप्रैल 2007 में आपका जो है एक चौदहवां शिखर सम्मेलन हुआ था सार्क का। इसमें जो है अफगानिस्तान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, अफगानिस्तान जो है इनका सबसे अंतिम सदस्य बना है सार्क का। कौन? अफगानिस्तान, ठीक। तो आपको इतनी चीज़ें जानकारी जो है मिल गई होगी। अभी हेडक्वार्टर्स भी आपको पता चल गए हैं, काठमांडू में। कहाँ पर है? काठमांडू में है। सो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है ओपेक के बारे में। ओपेक का पूरा नाम आपसे पूछा गया है, तो ओपेक का पूरा नाम बताइए। तो ओपेक का जो पूरा नाम है, सबसे पहले तो ओपेक इस तरीके से लिखते हैं, O P E C. OPEC का जो पूरा नाम है वो है आपका Organisation of the Petroleum Exporting Countries, Organisation O R G A N I Z A T I O N, Organisation of the Organisation of the Petroleum P E T R O L E U N Petroleum Exporting E X P O R T I N G Exporting Countries C O U N T R I T R I E S countries, ठीक। तो कौन सा मैच हो रहा है? मैच करिए यहाँ पर Organisation of the Petroleum Exporting, ये तो सेंटर है, ये भी सेंटर है, तो ये तो मैच ही नहीं हो रहा है, ठीक। ये लास्ट वाला मैच हो रहा है Organisation of the Petroleum Exporting Countries, fourth option आपका करेक्ट होगा। ओपेक के बारे में जान लेते हैं भाई, ये क्या है ओपेक। जो ओपेक है ना, ये आपके पेट्रोलियम उत्पादक जो कंट्रीज़ हैं इनका एक संगठन है। इसमें आपके तेरह देश आते हैं, ठीक। कतर इससे 2018 में बाहर हो चुका है। कौन? कतर इससे 2018 में बाहर हो चुका है। जब कतर बाहर हो गया तब आपके तेरह देश बने हैं, ठीक है। तो ओपेक में वर्तमान में तेरह देश जो हैं इनके क्या है, सदस्य हैं।
तो आपको याद रखना है ओपेक की स्थापना कब हुई थी? 1960 में हुई थी। कब? 1960 में हुई थी। याद रखेंगे कि नहीं? 1960 में आपके ओपेक की स्थापना हुई। हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? Vienna, Austria. Very very important. OPEC का जो हेडक्वार्टर है वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ओपेक का हेडक्वार्टर है आपका कहाँ पर? वियना, ऑस्ट्रिया में। ठीक है, और आपसे सदस्य देश मैंने बताई दिए 13। आपको याद रखना है कि जो आपका एक बाहर हुआ है वो कौन हुआ था? कतर हुआ था। इनके जो वर्तमान में हेड हैं वो हैं हैथम अल घिस। कौन है? हैथम अल घिस। हैथम अल घिस कौन है? हैथम अल घिस। याद रखेंगे आप लोग कि नहीं? मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की स्थापना कब की गई थी? यूएनडीपी के बारे में पूछा जा रहा है आपसे। तो पहले तो यूएनडीपी का पूरा नाम इंग्लिश में जान लेते हैं, हिंदी में तो जान ही लिया है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। इंग्लिश में क्या कहते हैं इनको? United Nations Development Programme. United Nations Development Programme, U N I T E D, United Nations, N A T I O N A S Nations Development, D E V E L O P M E N T, M E N T Development Programme, Development Programme, P R O G R A double M E Programme. ठीक, अगर मैं बात करूं आपसे यूएनडीपी की, किसकी? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम की, तो इनकी स्थापना कब हुई थी यूएनडीपी की? 1965 में हुई थी। कब? 1965 में। हेडक्वार्टर्स कहाँ पर यूएनडीपी के? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, न्यूयॉर्क में है। सदस्य जो इनके देश हैं वो आपके कितने? 177 है। कौन कितने हैं? 177। आंसर आपको मिल गया 1965। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अंकटाड के बारे में आपसे पूछा गया है। आई थिंक फोर्थ ऑप्शन आपको अभी नहीं दिख रहा, हम्म, अभी दिख गया होगा। क्वेश्चन है आपसे, अंकटाड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो पहले तो ये जान लीजिए कि अंकटाड की स्थापना कब हुई थी। अंकटाड की स्थापना 1964 में हुई थी। कब? 1964 में हुई थी। इनके हेडक्वार्टर जेनेवा में। कहाँ पर है? जेनेवा। सदस्य देशों की संख्या 195 है। कितनी है? 195 है। तो यहाँ पर आपको आंसर मिल ही गया है जेनेवा। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये आपका लास्ट क्वेश्चन था आपके ऑर्गेनाइजेशन एंड their headquarter से। अब यहाँ पर एक बार मैं बिम्स्टेक के बारे में भी चर्चा कर लेती हूँ और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि एक वीडियो चैनल पर ऑलरेडी पड़ा हुआ है ऑर्गेनाइजेशन और उनके हेडक्वार्टर्स का, तो वो भी आप लोग एक बार देख लीजिएगा, मे भी उससे भी आपसे कुछ पूछ लिया जाए। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। अब यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ बिम्स्टेक की, V I M S T E C, BIMSTEC. BIMSTEC में आपको याद रखना है कि बिम्स्टेक जो है इनकी स्थापना कब हुई थी। तो बिम्स्टेक की स्थापना आपकी छः जून, छः जून 1997 में हुई थी। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलना चाहती हूँ, जो वीडियो पिछला वाला है जो मैंने हेडक्वार्टर्स एंड उनके ऑर्गेनाइजेशन का बनाया था, जिसके लिए मैं बोल रही हूँ कि आप देख लेना, वहाँ पर मैंने आपको 6 जून 1998 बताया है। ध्यान से सुनिएगा, 1998 बताया है। तो कई जगह आपको 1998 भी मिलेगा, 1997 मिलेगा। जब मैंने रिसर्च की तो मुझे मिला कि यही आपका करेक्ट है, तो ये मत आप लिखिएगा, ठीक। हालांकि पिन कर दिया गया है, don't worry, लेकिन आपको 1997 याद रखना है। ओके, इनका जो पहला सम्मेलन 2004 में हुआ था, बैंकॉक थाईलैंड में हुआ था। इनकी वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? सात देश हैं। ये सात देश आपको रट लेना है बिल्कुल। जैसे सबसे पहला आपको याद रखना है बांग्लादेश। क्या याद रखना है आपको? बांग्लादेश याद रखना है। सेकंड आपको याद रखना है आपका प्यारा भारत। बी से बांग्लादेश, आई से आपका प्यारा भारत, एम से आपका क्या है? म्यांमार, म्यांमार। एंड आपका एस से क्या होगा? एस से आपका होगा Sri Lanka, Sri Lanka. And T for, T for Thailand, T for Thailand, ठीक है। उसके बाद आपके ये जो दो हैं ये आपको नहीं मैच करना है अब यहाँ पर, ठीक है। दो आपको याद रखना है, भूटान एंड लास्ट कौन सा है? नेपाल, भूटान एंड नेपाल। तो ये तो सिंपल हो गया आपके लिए याद रखना। अभी आप याद रखेंगे कि नहीं, ठीक। अब जो मैं आपसे कह रही थी क्वाड, एक बार मैं क्वाड के बारे में भी बता देती हूँ क्योंकि मुझे ऐसा मतलब अंदर से लग रहा है कि बता देना चाहिए। क्वाड यानी कि quadri quadrilateral security dialogue, quadrilateral security dialogue. इनमें जो आपके सदस्य देश हैं वो आपको याद रखना है, क्यू यू ए डी। अब आपको सोच रहे होंगे कि क्वाड में बोल रही हूँ मैं क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, because जो आपका क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है उसी को क्वाड के नाम से जाना जाता है, ओके। तो आप कुछ और मत समझ लीजिएगा। क्यू एस डी, ये जो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है, Q U A D, Q U A D R I quadri L A T E R A L quadrilateral security S E C U R I T Y security dialogue D I A L O L O G U E dialogue E. तो इसी क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग को ही हम कॉमनली क्या जानते हैं, किस नाम से जानते हैं? क्वाड के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये डायलॉग जो होता है इसमें क्वाड में कितनी कंट्री है यही आपसे पूछा जाता है। चार कंट्री हैं, रट मारना है आपको बिल्कुल, ठीक है, हार नहीं मानना है पेपर में। तो ये जो चार कंट्री हैं वो आपको याद रखना है। पहला आपको याद रखना है Australia. I am so sorry, पहले मुझे अपना प्यारा भारत लिखना चाहिए था, चलिए पहले भारत को ही लिखते हैं, ठीक है। तो आपका प्यारा इंडिया आपके क्वाड में है, कौन है? प्यारा आपका भारत है। नेक्स्ट आपका है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया है। एंड आपका नेक्स्ट है जापान, ऑस्ट्रेलिया, जापान। एंड आपका थर्ड आपको याद रखना है यूनाइटेड स्टेट्स, सॉरी फोर्थ आपको याद रखना है यूनाइटेड स्टेट्स। क्या याद रखना है? यूनाइटेड स्टेट्स आपको याद रखना है। तो India, Australia, India Australia, India Australia, Japan and आपका यूनाइटेड स्टेट्स। तो ये चार कंट्री आपके जो है क्वाड के सदस्य हैं, ये आपको याद रखना है। सो ये रहा आपका जो है कहेंगे कि हेडक्वार्टर्स और उनके जो, I am so sorry, organisation और उनके हेडक्वार्टर्स का पूरा का पूरा जितना भी हेडक्वार्टर्स आपके बनते हैं उन सब का क्वेश्चंस। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक पर मूव करने वाले हैं। सो आइए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। आपको टॉपिक पढ़ना है भारत के पड़ोसी देश। क्वेश्चन है आपसे कि भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों से मिलती है? तो भारत की जो स्थलीय सीमा है वो सात देशों से मिलती है। कितने देशों से? सात देशों से मिलती है और सातों देश आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले आपको याद रखना है भारत की जो सीमा है वो बांग्लादेश से मिलती है। और किससे मिलती है? चीन से मिलती है। बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और किसके साथ? अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान। तो ये जो सात देश हैं ये आपको याद होने चाहिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये सातों देश आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। सात देशों के साथ भारत जो है अपनी सीमा, जो स्थलीय सीमा है वो इनकी मिलती है। तो याद रखिएगा स्थलीय सीमा किस किस के साथ साझा करता है, सात देश हैं, आपको याद रखना है। पड़ोसी देश का है या फिर आप कहें कि कितने देशों से सीमा मिलती है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा, आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि नेपाल की राजधानी है, तो नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू है। ढाका कहाँ की है? तो ये बांग्लादेश की कैपिटल है। कहाँ की है? बांग्लादेश की कैपिटल है आपकी ढाका। इस्लामाबाद, तो ये पाकिस्तान की कैपिटल है। किसकी है? पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद। और नाइपीरा ये म्यांमार की कैपिटल है। कहाँ की है? तो ये आपकी म्यांमार की कैपिटल है, याद रखिएगा। ठीक, मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि निम्नलिखित में से किस देश को थंडर ऑफ ड्रैगन की भूमिका के नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा थंडर ऑफ ड्रैगन की भूमिका जो आपकी दी गई है, किसको दी गई है ये याद रखिएगा, भूटान को दी गई है। किसको? भूटान को दी गई है थंडर ऑफ ड्रैगन की भूमिका, याद रखेंगे आप लोग। अभी मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि हमारा है देश, राजधानी एवं मुद्रा। तो आइए देखते हैं देश, राजधानी और मुद्रा को। यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी। सबसे पहला यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। आपको बताना है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी आपकी क्या है। तो यहाँ पर जो आपका ब्रिस्बेन लिखा हुआ है, ब्रिस्बेन जो आपकी कैपिटल है ये क्वींसलैंड की है। कहाँ की है? ये आपकी क्वींसलैंड की कैपिटल है, क्वींसलैंड की। नेक्स्ट आपका जो है यहाँ पर हॉवर्ट लिखा हुआ है, हॉवर्ट जो है आपकी कहाँ की राजधानी है? ये तस्मानिया की कैपिटल है। कहाँ की है? ये तस्मानिया की राजधानी है। पर्थ जो है यही आपका सही आंसर होगा। पर्थ जो है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पर्थ है। कहाँ पर है? पर्थ। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आशा करती हूँ कि आपको समझ में भी आ रहा होगा और आपको अच्छा भी लग रहा होगा कि काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको जानने को मिल रही हैं। नेक्स्ट आपसे है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। ये आपकी सूची एक है, क्या है? ये आपकी सूची एक है और ये जो है आपकी ये सूची दो है। तो ये जो सूची एक है इसमें आपको देख रहा हो, दिख रहा होगा कि ये देशों के नाम लिखे हैं, सूची दो में आपका कैपिटल्स के नाम लिखे हैं। तो आपको बताना है तंजानिया का जो है आपका कहाँ मैच होगा। तो तंजानिया की कैपिटल कहाँ पर है? तंजानिया की कैपिटल है डोडोमा। कहाँ पर है? डोडोमा। उसके बाद केन्या की जो कैपिटल है वो आप सभी को पता है नैरोबी है। नामीबिया की कैपिटल कहाँ पर है? विंडहोक है। कहाँ पर है? विंडहोक है। मोरक्को की कैपिटल कहाँ है? रबात। कहाँ पर है? रबात। तो आपका मैच हो गया। आजकल परीक्षाओं में ऐसे ही प्रश्न बनते हैं जिसमें आपको जो है चार दे दिए जाएंगे, फिर आपको मैच करने को दिया जाता है। जो कैपिटल वाले होते हैं या फिर आपके जो जनजातियों वाले क्वेश्चन बनते हैं वो इसी तरीके के आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि अबू धाबी किसकी राजधानी है? तो आप लोग करंट अफेयर्स पढ़ते हैं, आप सभी को पता होगा कि अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात की कैपिटल है। कहाँ की? संयुक्त अरब अमीरात की।
इनकी करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। यूएई दिरहम जो है इनकी करेंसी है, याद रखिएगा दिरहम। करेंसी एंड कैपिटल का मैंने एक वीडियो बनाया है, आप हमारी प्लेलिस्ट से जाके वो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, माले की राजधानी है। माले किसकी राजधानी है बताइए आप लोग। माले जो है मालदीव की राजधानी कहाँ की है? मालदीव की। मालदीव की कैपिटल है आपकी माले। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, स्वीडन की राजधानी है, तो बताइए स्वीडन की राजधानी क्या है? स्वीडन की राजधानी आपकी स्टॉकहोम है। क्या है? स्टॉकहोम। स्वीडन आपको जो है यूरोप कॉन्टिनेंट में मिल जाएगा। यूरोप का मैप देखिएगा तो ये आपकी कंट्री है यूरोप में, ठीक। स्टॉकहोम इनकी कैपिटल है। अगर हम बात करें स्वीडन की जो आपकी करेंसी है वो, तो स्वीडन की करेंसी जो है आपकी स्वीडिश कोरोना है। क्या है? स्वीडिश कोरोना। तो आप लोग याद रखिएगा स्वीडिश, स्वीडिश कोरोना यहाँ की क्या है? करेंसी है, K R O N A, K R O N A, ठीक। नेक्स्ट है आपसे उत्तर कोरिया की राजधानी। देखिए उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया में बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि इनकी कैपिटल क्या है, तो आपको मैं एक ट्रिक बताती हूँ, सिंपल सी बात है। दक्षिण कोरिया यानी कि साउथ कोरिया, साउथ कोरिया अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे? साउथ कोरिया में आपको एस याद रखना है। साउथ कोरिया की जो कैपिटल है वो आपकी क्या है? सियोल है। आपको याद रखना है साउथ कोरिया में एस है तो सियोल में एस है, तो ये आपका सियोल कैपिटल किसकी हुई? साउथ कोरिया की हुई। और जो आपका नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है वो ऑटोमेट ऑटोमेटिकली आप प्योंगयांग कर दीजिएगा। कौन? प्योंगयांग। ये कहाँ की है? तो ये आपके दक्षिणी कोरिया की राजधानी है। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। बहुत कन्फ्यूज़न होता है लोगों को साउथ कोरिया और आपका जो है नॉर्थ कोरिया की कैपिटल में, तो याद रखिएगा साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल और उत्तरी कोरिया यानी कि नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है आपकी क्या? प्योंगयांग। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, निम्नलिखित में से कौन सा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से पांचवें स्थान पर है? बताइए कौन सा देश आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से पांचवें स्थान पर है? विश्व में सबसे बड़े जो आपके क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए, देशों का विवरण, विवरण जो आपका देखा जाए तो उसमें सबसे ज़्यादा आपका जो है रूस का है क्षेत्रफल। फिर आपका कहाँ का है? कनाडा का है। फिर आपका क्या है? अमेरिका है, कनाडा। फिर आपका अमेरिका है, फिर आपका चीन है, उसके बाद आपका क्या है? ब्राज़ील है। चीन के बाद आपका ब्राज़ील है। ब्राज़ील के बाद आपका ऑस्ट्रेलिया, आप लोग याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया। एंड आपको फिर इसके बाद याद रखना है आपका भारत, भारत, ठीक। तो पांचवें नंबर पर कौन है आप देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, ब्राज़ील है। कौन है? ब्राज़ील। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। समझ में आ गया आप लोगों को? कुल क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में जो पांचवा स्थान है वो आपका ब्राज़ील का है। ये क्षेत्रफल की दृष्टि से ही आपका देशों का जो है आप कहेंगे सीक्वेंस जो आपका लिखा हुआ है यही है, ठीक। सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका है? रूस का है, फिर कनाडा का है, फिर आपका अमेरिका का है, फिर चीन का, ब्राज़ील का, ऑस्ट्रेलिया का, भारत का, यानी कि सबसे ज़्यादा रूस का, उसके बाद आपका रूस से कम कनाडा। इस तरीके से आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, पणजी किस भारतीय शहर की राजधानी है? तो आप सभी को पता होगा पणजी किस शहर की राजधानी है, बताइए आप लोग। गोवा की राजधानी आपकी पणजी है। कहाँ की? गोवा की। गोवा जो है आपके भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिमी तट पर स्थित आपको दिख जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, यहाँ से अब हम भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो आइए देखते हैं भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश। क्वेश्चन है आपसे कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में अगर द्वीपों की संख्या देखी जाए तो लगभग आपके 836 द्वीप हैं। कितने हैं? आठ सौ छत्तीस द्वीप हैं। इनमें से जो 22 हैं वो मुख्य द्वीप निकोबार द्वीप समूह में कितने हैं? 22 जो हैं आपके मुख्य द्वीप ये निकोबार द्वीप समूह में है। किसमें है? निकोबार में है। ठीक, तो याद रखिएगा यहाँ पर कौन सा सही होगा? 836, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि दलाई और ऊनाकोटी किस राज्य के जिले हैं? आपको याद रखना है कि दलाई और ऊनाकोटी ये आपके त्रिपुरा के ज़िले हैं। कहाँ के हैं? त्रिपुरा के ज़िले हैं। तो आपको याद रखना है थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? बताइए पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, केंद्र शासित प्रदेश जब पढ़ाए हैं तो वहाँ पर बताया गया है कि पोर्ट ब्लेयर जो आपकी कैपिटल है वो किसकी है। तो आपको याद होगा कि पोर्ट ब्लेयर अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की कैपिटल है। किसकी? अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की कैपिटल है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह जो है आपके कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में स्थित है। कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में स्थित है। बंगाल की खाड़ी आप सभी को थोड़ा तो याद होगा ही, मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया हुआ है इस तरीके से डायग्राम बना बना के कि यहाँ, यहाँ पर आपका क्या स्थित है, यहाँ पर क्या है, कौन सा आपका सबसे बड़ा द्वीप है, कौन सा सबसे छोटा है, सैडल पीक कहाँ पर है, बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई हुई हैं जियोग्राफी में अगर आपको याद हो तो। फिर उसके बाद मैंने आपको जो है लक्षद्वीप के बारे में भी बताया था, लेकिन आपसे यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर पूछा गया तो पोर्ट ब्लेयर आपका अंडमान निकोबार द्वीप की कैपिटल है और साथ ही साथ ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है और 836 छोटे बड़े द्वीपों से मिलकर आपका बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारतीय मानक जो आपका है मेरिडियन पांच राज्यों से होकर गुजरती है, इनमें से कौन सा राज्य से जो है वो होकर नहीं गुजरती है? तो ये देखिए मैंने आपको बताया हुआ है कि जो आपकी भारतीय मानक मेरिडियन है वो किन किन पांच राज्यों से होकर गुजरती है। वो पांच राज्य आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले आपको याद होना चाहिए उत्तर प्रदेश, उसके बाद आपका आता है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उसके बाद आपको याद रखना है छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, उसके बाद आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश। तो ये जो है वो पांच राज्य हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो यहाँ पर आप देखिए कौन सा मैच नहीं हो रहा है, आंध्र प्रदेश मैच होता है, उड़ीसा मैच होता है, बिहार मैच नहीं होता, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। छत्तीसगढ़ भी आपका मैच होता है। अभी मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन है आपसे कि कौन सा संघ राज्य क्षेत्रफल में सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है? तो आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा जो केंद्र शासित प्रदेश है क्षेत्रफल में वो आपका लद्दाख है। वर्तमान में कौन है? लद्दाख है।
ठीक, दूसरे स्थान पर आपका कौन है? दूसरे स्थान पर आपका जम्मू कश्मीर है। पहले स्थान पर क्षेत्रफल की दृष्टि से लद्दाख है, सेकंड नंबर पर आपका जम्मू कश्मीर है। इसमें आपको कई जगह अलग अलग आंसर मिलेंगे, मैं पहले से बता दे रही, लेकिन करेक्ट आंसर आपका यही है। लद्दाख जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है, उसके बाद आपका जम्मू कश्मीर है। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि लक्षद्वीप की आधिकारिक भाषा निम्न में से क्या है। तो लक्षद्वीप की अगर आधिकारिक भाषा देखी जाए तो वो है आपकी मलयालम। क्या है? मलयालम जो है आपकी आधिकारिक भाषा है लक्षद्वीप के। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, जो कि आपसे है कि भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया गया? तो भारत का पहला खेल जो विश्वविद्यालय है, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय, ये आपका मणिपुर में स्थापित किया गया। कहाँ पर? मणिपुर में। राष्ट्रपति जो आपके पूर्व राष्ट्रपति थे रामनाथ कोविंद ने जून 2018 में, कब? जून 2018 में आपके मणिपुर में देश के पहले राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए राष्ट्रीय विश्वविद्यालय अध्यादेश 2018 को जो है इन्होंने मंजूरी दी थी। और ये जो है आपका पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय है जो कि आपका स्थापित किया गया कहाँ पर? मणिपुर में। ओके, मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि इनमें से कौन सा भारत का पहला और एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जहां सारा काम पूर्णतया ऊर्जा से संचालित होता है? तो याद रखिएगा, ऐसा एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश आपका दीव है। क्या है? दीव है। ये भारत का पहला और एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ का सारा का सारा कामकाज पूर्णतया आपका सौर ऊर्जा से संचालित होता है। किससे? सौर ऊर्जा से। ठीक, और अगर हम देखें कि दादर नगर हवेली एवं दमन दीव की कैपिटल क्या है, तो दमन है। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि सिरसी सुपारी पहली एरिका नट है जिसे भौगोलिक संकेतक दिया गया। यह सुपारी किस राज्य में उगाई जाती है? तो मार्च 2019 में आपकी जो सिरसी सुपारी है इसको क्या दिया गया? इसको जीआई टैग दिया गया। और ये जो है आपके कर्नाटक राज्य में उगाई जाती है। कहाँ पर? कर्नाटक में। जीआई टैग का एक वीडियो मैंने आपको दिया गया है, कम से कम आपका जो है इसमें आपको जितने तरीके के क्वेश्चन बनते हैं परीक्षा में वो सभी के सभी शामिल किए गए हैं। और ये आपका लगभग 15 से 20 मिनट का ही वीडियो है, आप उसको एक बार जाके देख लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है वो आप सभी के लिए। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि पहला जीआई टैग उत्पाद को दिया गया। तो पहला जो जीआई टैग दिया गया था वो किसको दिया गया था? आप सभी को पता होगा, दार्जिलिंग टी को दिया गया था। ये सब चीज़ें मैंने वहाँ पर बताई हुई हैं। तो दार्जिलिंग टी को पहला जीआई टैग दिया गया था। कब दिया गया था तो ये भी मैंने बताया है, 2004 2005 में आपका जो है ये पहली बार जो है जीआई टैग दार्जिलिंग टी को ही दिया गया था। और जीआई टैग प्राप्त करने वाला पहला जो व्यंजन था वो मैंने आपको बताया था, पहला व्यंजन। अगर आपसे पहला व्यंजन पूछा जाए तब आपका आंसर चेंज हो जाएगा। ठीक है, पहला जो व्यंजन था वो हैदराबाद कौन था? हलीम था। हैदराबाद हलीम, हैदराबाद हलीम।
इसको जो है पहला व्यंजन के तौर पर पहली बार इसको जीआई टैग दिया गया था। कब? 2010 में दिया गया था। सबसे ज़्यादा जो जीआई टैग आपके मिले हुए हैं वो किस राज्य की जो है वस्तुओं को मिले हैं? तो मैंने आपको बताया था तमिलनाडु। तमिलनाडु की लगभग 44 वस्तुएं ऐसी हैं जिनको अब तक जीआई टैग मिल चुका है, तो ये बहुत हैं और सबसे ज़्यादा जीआई टैग अभी तक तमिलनाडु की वस्तुओं को ही मिला हुआ है। अगर मैं बात करूं यूपी की, तो यूपी में रटौल आम को जो है आपका जीआई टैग मिला है। किसको? रटौल आम को आपका जीआई टैग मिला हुआ है, याद रखिएगा। और ये यूपी के जो है बेसिकली बागपत में आपका उगाया जाता है। कहाँ पर? यूपी के बागपत में ये उगाया जाता है, याद रखेंगे आप लोग कि नहीं। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है जम्मू कश्मीर के उप गवर्नर कौन हैं? तो बताइए आप लोग, जम्मू कश्मीर के उप गवर्नर कौन है वर्तमान में? तो वर्तमान में जो जम्मू कश्मीर के उप गवर्नर हैं वो मनोज सिन्हा जी हैं। कौन है? मनोज सिन्हा। राधा जो कृष्ण माथुर जी हैं ये आपके कहाँ के हैं? तो ये लद्दाख के हैं। कहाँ के हैं? ये लद्दाख के जो हैं आपके उप गवर्नर हैं वर्तमान में, लद्दाख के उप गवर्नर। और ये बनवारी लाल पुरोहित जी जो हैं आपके, ये बेसिकली प्रशासक हैं कहाँ के? चंडीगढ़ के प्रशासक हैं, चंडीगढ़। और प्रफुल्ल पटेल जो हैं आपके, ये प्रशासक हैं कहाँ के? लक्षद्वीप के। कहाँ के हैं? लक्षद्वीप के प्रशासक हैं, याद रखिएगा आप लोग। ठीक, मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारत में संघ राज्य प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो भारत में जो संघ राज्य प्रदेश हैं आपके, उनकी संख्या कितनी है आप लोग बताइए। आठ है। आठ है कि नहीं है बताइए, भूल गए? आइए देखते हैं इनको बारी बारी से। सबसे पहला आपको याद रखना है जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जो है इनकी कैपिटल क्या है? तो इनकी जो कैपिटल है वो ग्रीष्मकालीन अलग है और शीतकालीन अलग है। तो आपको याद रखना है कि ग-, जम्मू कश्मीर के जी-, ग्रीष्मकालीन जो कैपिटल है वो क्या है? जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन कैपिटल है श्रीनगर। क्या है? श्रीनगर है। और इनकी जो शीतकालीन कैपिटल है वो क्या है? जम्मू है। शीतकालीन क्या है? जम्मू। ठीक, तो पहला आपको याद रखना है किसको? जम्मू कश्मीर को, पहला केंद्र शासित प्रदेश हो गया। दूसरा आपको याद रखना है यहाँ पर कौन सा? दूसरा आपको याद रखना है लद्दाख। क्या याद रखना है? लद्दाख। लद्दाख की कैपिटल कहाँ पर है? तो लद्दाख की कैपिटल है आपकी लेह। तीसरा आपको यहाँ पर याद रखना है अंडमान और निकोबार। अंडमान और निकोबार। अंडमान और निकोबार की कैपिटल क्या है? पोर्ट ब्लेयर। अभी अभी पढ़ के आए हैं, अभी ज़्यादा देर नहीं हुई है आपको पोर्ट ब्लेयर। ठीक, इसके बाद आपको फोर्थ नंबर पर याद रखना है किसको? चंडीगढ़ को। किसको? चंडीगढ़ को। तो चंडीगढ़ की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़ की कैपिटल चंडीगढ़ ही है। ठीक, उसके बाद आपको याद रखना है पाँचवा नंबर पर याद रखना है, आठ आपको याद रखना है, ठीक है, अभी तो पाँचवें नंबर पर ही है। पाँच पर आपको याद रखना है दादर नगर, दादर व नागर कहीं पर आपको नगर भी मिलेगा, कहीं पर नागर भी मिलेगा, कंफ्यूज मत होइएगा। दादर व नागर हवेली एवं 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 दमन और द्वीप और द्वीप, ठीक। तो ये जो है द्वीप है ये, ठीक है, द्वीप। तो इनकी जो कैपिटल है वो क्या है? इनकी कैपिटल है दमन। क्या है इनकी कैपिटल? दमन, ठीक। छठवें नंबर पर आपको याद रखना है दिल्ली, दिल वालों की दिल्ली। दिल्ली की जो कैपिटल है वो न्यू दिल्ली है। सातवां आपको याद रखना है लक्षद्वीप। कौन? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की कैपिटल क्या है? लक्षद्वीप की कैपिटल है आपकी कवरत्ती। क्या है? लक्षद्वीप की कैपिटल है आपकी कवरत्ती। और आठवां आपको याद रखना है पुदुचेरी। क्या याद रखना है आपको? पुदुचेरी। पुदुचेरी की जो कैपिटल है वो क्या है? पुदुचेरी की कैपिटल आपकी पुदुचेरी ही है। क्या है? पुदुचेरी की कैपिटल पुदुचेरी है, ठीक। पुदुचेरी को कभी-कभी पांडिचेरी भी कह देते हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा। ये जो पांडिचेरी का है या पुदुचेरी का है एक ही है, ठीक है। पांडिचेरी की कैपिटल क्या है? पुदुचेरी है। अब यहाँ पर आपको जो है जानना ये है कि आपके जो पांडिचेरी हैं इनका विस्तार बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत बार एग्जाम में आपसे पूछा गया है। तो आप सभी को याद रखना है कि जो पांडिचेरी का विस्तार है वो किन-किन राज्यों में है और इनके कौन-कौन से ज़िले हैं, कहाँ पर विस्तारित हैं। तो आपके जो पांडिचेरी हैं इनका विस्तार जो है आपका तीन राज्यों में है। सबसे पहला आपको याद रखना है केरल, दूसरा आपको याद रखना है तमिलनाडु, तमिलनाडु एंड तीसरा आप लोगों को याद रखना है आंध्र प्रदेश। क्या याद रखना है आप लोगों को? आंध्र प्रदेश, ठीक। इन तीन राज्यों में इनका विस्तार है। केरल में इनका माहे जिला है। कहाँ क्या है पूछा जाता है पांडिचेरी का माहे जिला किस आपके राज्य में है, तो याद रखिएगा केरल में है। तमिलनाडु में इनके दो जिले हैं, कौन सा है? एक तो पुदुचेरी जिला है, कौन सा? पुदुचेरी जिला है, और एक और इनका जिला है कराईकल। कौन सा है? कराईकल। ये दो जिले हैं। आंध्र प्रदेश में इनका जो जिला है वो यनम जिला है। कौन सा है? यनम जिला है, यनम जिला। अब मैंने आपको आठों की आठों केंद्र शासित प्रदेश बताए हैं, तो मैंने आपको बताया है केंद्र शासित प्रदेशों में कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है। कौन सा है? लद्दाख है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा आपका जो है, अ, केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तब आपका आंसर चेंज हो जाएगा, दमन आपका सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। रट लीजिए इन सब चीज़ों को। आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश दमन। मूव करें अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन है आपसे उत्तराखंड की राजधानी है, बताइए उत्तराखंड की राजधानी कहाँ पर है? तो उत्तराखंड की कैपिटल के बारे में मैंने आपको कई बार जिक्र किया है करंट अफेयर्स में कि इनकी जो शीतकालीन कैपिटल है वो तो आपकी देहरादून है। कहाँ है? देहरादून है। तो ये इनकी शीतकालीन कैपिटल है। ग्रीष्मकालीन जो इनकी कैपिटल है वो इनकी क्या है? गैरसैंण है। क्या है? गैरसैंण है, ठीक है।
याद रखिएगा, आपसे जब भी क्वेश्चन आएगा तो या तो ये पूछा जाएगा इनकी शीतकालीन कैपिटल कहाँ है या ग्रीष्मकालीन कहाँ है, या फिर पूछा ये जाएगा सीधा सीधा आपसे कि उत्तराखंड की कैपिटल कहाँ पर है, जैसा इसमें पूछा गया है। तो कोई एक ऑप्शन होगा, मैंने यहाँ पर जानबूझ के दोनों ही रखे थे तो आपको दोनों याद रखना है, ठीक। तेलंगाना की कैपिटल है, आप सभी को बताना है तेलंगाना की राजधानी कहाँ पर है। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। कहाँ पर है? हैदराबाद है, याद रखिएगा। और यहाँ के जो वर्तमान में आपके मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव जी हैं। नेक्स्ट है आपसे क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश की कैपिटल है, तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल कहाँ पर है? अमरावती में है। कहाँ पर? अमरावती में है। इनके मुख्यमंत्री वर्तमान में जगन मोहन रेड्डी जी हैं। कौन है? जगन मोहन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी, ठीक है, जगन मोहन रेड्डी जी हैं वर्तमान में इनके क्या हैं? मुख्यमंत्री हैं। मूव करते हैं अभी आगे। आगे आपसे जो है राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस से संबंधित प्रश्न हैं और यहाँ पर आपके सारे के सारे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस कवर हो जाएंगे जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण हैं। आइए देखते हैं फटाफट से। सबसे पहले आपसे हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो जो स्टूडेंट रेगुलर होंगे करंट अफेयर्स में उन सभी को बहुत अच्छे से पता होगा कि हिंदी दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो हिंदी दिवस प्रतिवर्ष फोर्टीन्थ सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, चौदह सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है आधिकारिक रूप से। पहला जो हिंदी दिवस है आपका, पहला हिंदी दिवस, पहला जो हिंदी दिवस है वो आपका कब सेलिब्रेट किया गया था? 1953 को सेलिब्रेट किया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, विश्व में संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? सो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व में संयुक्त राष्ट्र जो दिवस है वो आपका कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। कब? 24 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है आपका, अ, संयुक्त राष्ट्र दिवस। और 24 अक्टूबर 1945 को कब? 24 अक्टूबर, याद रखिएगा 24 अक्टूबर कब? 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी। किसकी? संयुक्त राष्ट्र की, ठीक, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी, इसीलिए 24 अक्टूबर को हम प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाते हैं। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन आपसे ये है कि निम्नलिखित में से किस देश में इकतीस अगस्त को, 31 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है? तो आपको ऑप्शन है मलेशिया, किर्गिस्तान, त्रिनिदाद या टोबैगो। तो आप याद रखिएगा कि आपका जो है मलेशिया में, किर्गिस्तान में, त्रिनिदाद व टोबैगो, इन सभी में आपका जो है 31 अगस्त को कब, 31 अगस्त को आपका स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। कहाँ कहाँ पर? मलेशिया में, किर्गिस्तान में, त्रिनिदाद व टोबैगो, यहाँ पर आपका 31 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, निम्नलिखित में से किस वर्ष को संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया गया? अभी आपको सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे अच्छे से, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन भी समझ आ रहा होगा कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, तो स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष जो घोषित किया गया वो 2019 को घोषित किया गया। किसको? 2019 को। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र के द्वारा।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता जो दिवस है वो आपका प्रतिवर्ष 24 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 24 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। और आपका 24 दिसंबर को वर्ष 1986 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम आपका जो है ये आपका अधिनियमित हुआ था। तो याद रखिएगा, उपभोक्ता, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, अधिनियम कब अधिनियमित हुआ था? तो ये आपका 24 दिसंबर, 24 दिसंबर 1986 को अधिनियमित हुआ था। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है आपके लिए। ये राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस आपसे कहा गया। विश्व उपभोक्ता दिवस अगर आपसे पूछा जाए तो आंसर आपका चेंज हो जाएगा। विश्व उपभोक्ता दिवस, विश्व उपभोक्ता दिवस प्रतिवर्ष जो है आपका 15 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 15 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है विश्व उपभोक्ता दिवस। दोनों ही तिथियां आपको याद रखनी है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है आपसे कि भारत में 30 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो 30 जनवरी को आप क्या मनाते हैं? याद करिए थोड़ा सा। हम 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं? शहीद दिवस मनाते हैं। और 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जो है गोली मारकर हत्या कर दी थी। तो हम 30 जनवरी को शहीद दिस-, शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं प्रतिवर्ष। याद रखिएगा, 30 जनवरी शहीद दिवस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। तो ये तो आपने पॉलिटी में पढ़ा हुआ है बहुत अच्छे से। पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है आपका? याद करिए थोड़ा सा, 24 अप्रैल को हम पंचायती राज दिवस मनाते हैं। कब? 24 अप्रैल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो वन्य जीव सप्ताह जो है आपका प्रतिवर्ष कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये आपका 2 से 8 अक्टूबर तक मनाया जाता है। याद रखिएगा, 2 से 8 अक्टूबर। ठीक, विश्व वन्य जीव दिवस अगर आपसे पूछा जाए तो आपको याद रखना है विश्व वन्य जीव दिवस, वन्य जीव दिवस, विश्व वन्य जीव दिवस जो मैंने आपको मंथली करंट अफेयर्स पढ़ाया है वहाँ पर बताया हुआ है, 3 मार्च को आपका सेलिब्रेट किया जाता है विश्व वन्य जीव दिवस। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है विश्व बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व बाघ दिवस जो है आपका प्रतिवर्ष ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को हम प्रतिवर्ष मनाते हैं। क्या? विश्व बाघ दिवस, टाइगर डे मनाते हैं। ओके, बाघों के प्रति संरक्षण हम जो है संरक्षण के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए आपके ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई, कब? Twenty ninth of July two thousand ten, twenty ninth of July two thousand ten को रूस के, कहाँ के? रूस के, रूस के सेंट सेंट पीटर्सबर्ग, सेंट पीटर्सबर्ग में आपका जो है बाघ सम्मेलन में प्रतिवर्ष ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को बाघ दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया गया। तो आपसे पूछा जाता है कि किस सम्मेलन में ये आपका निर्णय लिया गया था, तो रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में आपका एक बाघ सम्मेलन हुआ था। कहाँ पर? रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में आपका एक बाघ सम्मेलन हुआ था, जहाँ पर आपका जो है ट्वेंटी नाइन जुलाई को ही आपका बाघ दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया था सम्मेलन। ठीक, तो ये सम्मेलन याद रखिएगा आप लोग। ठीक, मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी से है, विश्व साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व साक्षरता दिवस, जो लोग करंट अफेयर्स पढ़ते हैं, मैंने कई बार बताया है, विश्व साक्षरता दिवस आठ सितंबर को आपका सेलिब्रेट किया जाता है। कब? आठ सितंबर को प्रतिवर्ष विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है आपका कब सेलिब्रेट किया जाता है, याद करिए थोड़ा सा, ये आपका पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है। कब? पच्चीस जनवरी को। और इस बार दो हज़ार बाईस की थीम क्या रही है? तो दो हज़ार बाईस की थीम याद रखिएगा राष्ट्रीय मतदाता दिवस की, making elections inclusive, accessible and participative. Making M A K I N G, making elections E L E C T I O N S elections inclusive I N C L U S I V E inclusive accessible A double C E double S I V L E accessible and accessible and participative P A R T I C I P A T I V E participative. याद रखिएगा ये इस बार की थीम रही आपकी जो है राष्ट्रीय मतदाता दिवस की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी को पता होगा कि राष्ट्रीय खेल दिवस प्रतिवर्ष हमारा ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। और हॉकी के जो महान खिलाड़ी थे मेजर ध्यानचंद जी, कौन है? मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद जो हैं इनकी जयंती के अवसर पर हम प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। तो पहले तो आप लोग ये बताइए कि आप लोगों को मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ तो आपको ये सबसे पहले बता देना चाहिए कि आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं। प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपको ये जो सीरीज़ है ये अच्छी लगी कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि भारत में प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में जो प्रवासी भारतीय दिवस है वो प्रतिवर्ष नौ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि नौ जनवरी का दिन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह, नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह के दिन हमारे जो गांधी जी हैं ये दक्षिण अफ्रीका से, कहाँ से? दक्षिण अफ्रीका से ये आपके भारत लौट कर आए थे। महात्मा गांधी की वतन वापसी के जो है अवसर पर आपका ये दिवस है, नौ जनवरी को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, याद रखिएगा। और दो हज़ार तीन में कब? दो हज़ार तीन में, ये भी याद रखना है कि कब, दो हज़ार तीन में आपके जो प्रधानमंत्री जी थे उस टाइम हमारे प्रधानमंत्री जी, तो इनको तो भूले नहीं भूल सकते हम सभी लोग, इनका इतना योगदान रहा है। वाजपेयी जी थे, अटल बिहारी वाजपेयी।
कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इस दिवस को मनाने की शुरुआत की थी, 2003 से इसकी शुरुआत की गई थी। तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा आप लोग। ओके, 9 जनवरी को हम प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो बहुत छोटा सा क्वेश्चन है आपके लिए। अब विश्व पर्यावरण दिवस जो है आपका प्रतिवर्ष 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 5 जून को। इस बार की जो थीम रही है विश्व पर्यावरण दिवस की वो रही है only one earth, only one earth, only one earth इस बार की थीम रही है, याद रखिएगा आप लोग। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस जो है आपका बताइए कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये जो है आपका 3 दिसंबर को सेलिब्रेट होता है। कब? 3 दिसंबर को आपका सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वानिकी दिवस आपका प्रतिवर्ष 21 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 21 मार्च को आपका विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। और 2022 के जो अंतर्राष्ट्रीय विश्व वानिकी दिवस है इसकी थीम रही है forest and forest and sustainable production and consumption. तो याद रखिएगा forest F O R E S R E S T S forest and sustainable S U S T A I N A V L E sustainable P R O D U C T I O N production and consumption C O N S U P consumption S U S U M S U M P T I O N consumption. तो याद रखिएगा इस बार की थीम विश्व वानिकी दिवस की क्या रही है? Forest and sustainable production and consumption इस बार की थीम रही है। 21 मार्च को हम प्रतिवर्ष क्या मनाते हैं? 21 मार्च को हम प्रतिवर्ष मनाते हैं आपका विश्व वानिकी दिवस। सो अभी हम मूव करने वाले हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा भारतीय पर्यटन स्थल। हमारा पर्यटन स्थल, पर्यटन स्थल में हम देखते हैं आपसे पूछा गया है हेमिस गोपा नामक मठ कहाँ पर स्थित है? तो बताइए हेमिस गोपा मठ कहाँ स्थित है? ये जो है आपका लद्दाख में स्थित है। कहाँ पर? लद्दाख में स्थित है। लद्दाख में बेसिकली लेह में स्थित है आपका हेमिस गोपा मठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि आनंद भवन कहाँ स्थित है? अभी आपको फोर्थ ऑप्शन नहीं दिख रहा होगा, मैं आपको दिखा देती हूँ, अब आपको दिख रहा होगा। बताइए आनंद भवन कहाँ स्थित है? तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। आनंद भवन जो है प्रयागराज में स्थित है। कहाँ पर? प्रयागराज में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं जो कि आपसे बेलूर मठ के बारे में है। बेलूर मठ का निर्माण किसने करवाया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बेलूर मठ जो है इसका निर्माण आपसे पूछा गया है। पहले तो ये पता होना चाहिए कि बेलूर मठ कहाँ पर है, तो ये कलकत्ता में है। कहाँ पर है? कलकत्ता में। बेलूर मठ का जो निर्माण है वो स्वामी विवेकानंद जी ने करवाया था। किसने? स्वामी विवेकानंद जी ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, शांति निकेतन का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो जो शांति निकेतन है, शांति निकेतन सबसे पहले ये पता होना चाहिए कहाँ पर है, तो ये पश्चिम बंगाल में है शांति निकेतन, याद रखिएगा। और शांति निकेतन का निर्माण रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। जबकि आप लोगों ने पढ़ा है अभी आनंद भवन, तो आनंद भवन जो है आपके मोतीलाल नेहरू के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। किसका? आनंद भवन का निर्माण, आनंद भवन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, कन्हेरी की गुफाओं से संबंधित है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपसे पूछा गया है कन्हेरी की गुफाएं कहाँ स्थित हैं, तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। कन्हेरी की गुफाएं और कार्ले की गुफाएं आपके जो हैं मुंबई महाराष्ट्र में स्थित हैं। कहाँ पर? मुंबई महाराष्ट्र में स्थित हैं। और ये जो कन्हेरी की गुफाएं हैं इनका संबंध जो है आपका किससे है? बौद्ध धर्म से है। याद रखिएगा कि कन्हेरी की गुफाएं मुंबई शहर में आपकी बोरीवाली में आपकी स्थित हैं और ये जो है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के परिसर में स्थित हैं। तो ये पूछा जा सकता है कि किस राष्ट्रीय उद्यान के परिसर में स्थित हैं? संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के परिसर में आपकी स्थित स्थित हैं कन्हेरी की गुफाएं। याद रखिएगा मुंबई में आपका एक जगह है बोरीवाली, कौन सा? बोरीवाली, बोरीवाली, बोरीवाली में आपका जो है स्थित है ये कन्हेरी की गुफाएं, ठीक, याद रखेंगे आप लोग। और कार्ले की गुफाएं भी आपकी मुंबई में ही स्थित हैं। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है, एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ पर हैं ये पता होना चाहिए। एलिफेंटा की जो आपकी गुफाएं हैं ये आपके मुंबई महाराष्ट्र में स्थित हैं। कहाँ पर? मुंबई महाराष्ट्र में स्थित हैं। सो याद रखिएगा कि ये मुंबई महाराष्ट्र में स्थित हैं। आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि किस स्थान पर आपकी स्थित हैं, पूछा जा सकता है आपसे, तो मुंबई महाराष्ट्र में स्थित हैं। और ये जो आपकी एलिफेंटा की गुफाएं हैं इनका जो संबंध है एलिफेंटा की गुफाओं का, ये बौद्ध धर्म से है। किससे है? बौद्ध धर्म से है। साथ ही साथ आपके हिंदू से है, हिंदू में बेसिकली आपके शैव से है। और साथ ही साथ आप लोग देखेंगे कि इनका संबंध जैन धर्म से भी है। तो ये आपको तीनों याद रखना है कि एलिफेंटा की गुफाओं का संबंध बौद्ध, जैन और हिंदू तीनों धर्मों से है, ठीक। इनका जो निर्माण देखा जाए तो राष्ट्रकूटों के द्वारा करवाया गया था। किसका निर्माण? आपके एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकूटों के द्वारा करवाया गया था। तो फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ठीक। साथ ही साथ एलिफेंटा की जो गुफाएं इन, इन यहाँ, यहाँ से त्रिमूर्ति शिव, क्या त्रिमूर्ति जो शिव है, त्रिमूर्ति शिव की जो प्रतिमा है वो प्राप्त हुई है। त्रिमूर्ति शिव की प्रतिमा प्राप्त हुई है। भगवान शिव की जो त्रिमूर्ति प्रतिमा है ये आपकी कहाँ प्राप्त हुई है? एलिफेंटा की गुफाओं में ही प्राप्त हुई है। इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं। पर्यटन स्थल से संबंधित वीडियो है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। वहाँ पर काफ़ी सारे मैंने कवर कराए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो ये भी महत्वपूर्ण है, कंदरिया महादेव मंदिर। कंदरिया महादेव मंदिर जो है आपका एक बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है। कहाँ पर? खजुराहो में। खजुराहो में, खजुराहो कहाँ पर? एमपी, खजुराहो मध्य प्रदेश में आपका ये मंदिर है, कंदरिया महादेव मंदिर। और ये जो आपका मंदिर है ये चंदेल राजाओं के द्वारा बनवाया गया था, कंदरिया महादेव जी का मंदिर। ओके, सो याद रखिएगा काफ़ी महत्वपूर्ण है कांदरिया महादेव मंदिर। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपसे पूछा गया है कि मोढेरा का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो मोढेरा का जो सूर्य मंदिर है ये जो है आपका गुजरात में स्थित है। कहाँ पर? गुजरात में। सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है शोर मंदिर कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। शोर मंदिर जो है आपका तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ पर? तमिलनाडु में स्थित है आपका शोर मंदिर। और अगर आपसे तेली मंदिर पूछा जाए, तेली मंदिर कहाँ स्थित है, तो ये जो तेली मंदिर है ये आपका ग्वालियर में स्थित है। कहाँ पर? ग्वालियर में स्थित है तेली मंदिर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है मीनाक्षी मंदिर के बारे में। मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर याद रखिएगा महत्वपूर्ण मंदिर है ये। ये जो है आपका मदुरई में स्थित है। कहाँ पर? मदुरई में स्थित है। और मीनाक्षी मंदिर जो है इसका संबंध पल्लव से है। किससे है? पल्लव साम्राज्य से है, याद रखिएगा। अंकोर वाट मंदिर आपसे पूछा गया है, अंकोर वाट भी याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण मंदिर है। तो अंकोर वाट जो मंदिर है ये आपका स्थित है कहाँ पर? कंबोडिया में। तो याद रखिएगा कंबोडिया में। विरूपाक्ष मंदिर अगर आपसे पूछा जाए तो विरूपाक्ष मंदिर भी आपको याद रखना है। विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये जो है आपका कर्नाटक में स्थित है। विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर? कर्नाटक में स्थित है। ठीक, लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? लिंगराज टेम्पल भी आपका महत्वपूर्ण है, तो लिंगराज मंदिर याद रखिएगा। लिंगराज टेम्पल जो है आपका स्थित है कहाँ पर? भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर, ठीक, भुवनेश्वर। मूव करते हैं आगे। आगे आपसे है भारत की कला एवं संस्कृति से रिलेटेड प्रश्न। सो आइए देखते हैं। अब पहला क्वेश्चन है आपसे कि मधुबनी कला कहाँ प्रसिद्ध है? तो मधुबनी पेंटिंग के बारे में आपसे पूछा गया है। मधुबनी जो पेंटिंग है वो बेसिकली मिथिला में प्रसिद्ध है। कहाँ पर? मिथिला में प्रसिद्ध है। मधुबनी जो कला है वो बिहार के मिथिला इलाके में बेसिकली फेमस है। तो मधुबनी कला में आपको याद रखना है, बिहार को याद रखना है। बिहार में आपका जो मिथिला इलाका है यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा फेमस है। ओके, और ये जो आपकी शैली है इसका मुख्यतः विषय धार्मिक ही होता है और इसमें प्रायः जो चटक रंग होते हैं, चटक रंगों का इसमें प्रयोग किया जाता है। किसका? चटक रंगों का इसमें प्रयोग किया जाता है। आप लोग एक बार इंटरनेट पर मधुबनी पेंटिंग देखिएगा, कितनी खूबसूरत पेंटिंग होती है। ओके, एक बार मेरे कहने पर देखिएगा। नेक्स्ट है आपसे घूमर लोक नृत्य के बारे में कि घूमर जो है लोक नृत्य है, लेकिन कहाँ का लोक नृत्य है भाई, ये बताना है आपको। तो ये जो है आपका राजस्थान का लोक नृत्य है। कहाँ का है? राजस्थान का लोक नृत्य है आपका घूमर। अगर मैं बात करूं आपके राजस्थान की, तो राजस्थान में घूमर के अलावा आपका क्या क्या है, तो तेरह जो आपका तेरह ताली नृत्य है ये भी आपका कहाँ का है? राजस्थान का है। कौन सा? तेरह ताली नृत्य राजस्थान का है। उसके अलावा आपका जो है गणगौर, ये भी आपका कहाँ का है? ये भी आपका राजस्थान का है। और भवाई, कौन सा? भवाई, गणगौर, भवाई। और आपका कालबेलिया, काल कालबेलिया, ये जो हैं आपके लोक नृत्य हैं जो कि आपके राजस्थान के हैं। और घूमर तो आपको याद रखना ही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, भारत कला भवन कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा भारत कला भवन जो है आपके वाराणसी में स्थित है। कहाँ पर? वाराणसी में स्थित है।
और जो आपने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय सुना है ना, तो भारत कला भवन जो है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के परिसर में ही स्थित है। किसके? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के परिसर में स्थित है। और इसकी स्थापना, भारत कला भवन की स्थापना 1920 में हुई थी। कब? 1920 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान स्थित है। उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान आपसे पूछा गया है, तो उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान आपका लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर? लखनऊ में। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, उत्तर प्रदेश हिंदी उर्दू संस्कृत संस्थान स्थित है। तो उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान कहा जाए या फिर उत्तर प्रदेश उर्दू संस्थान पूछा जाए या फिर उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान पूछा जाए, आंसर आपका एक ही होगा, लखनऊ। ठीक है, उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान, हिंदी, उर्दू, संस्कृत, ये सब के सब आपके लखनऊ में ही स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान स्थित है। देखिए, सबसे पहला आपको ये पता होना चाहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये आपको कंफ्यूज करता है। एक है, एक होता है आपका भारतीय, ध्यान से सुनिएगा, भारतीय, भारतीय कृषि, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। एक तो आपका ये होता है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान होता है, एक होता है आपका उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान अगर पूछा जाए तो ये तो आपकी दिल्ली में है, लेकिन उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान पूछा जाए तो ये लखनऊ में है। यहाँ पर मैंने दोनों रख दिए हैं, याद रखिएगा, ओके। ठीक, तो आपको दोनों को याद रखना है कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूछा जाए तो आपका आंसर दिल्ली होगा, और अगर उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान पूछा जाए तो आपका क्या होगा, लखनऊ होगा। देखिए, इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ पर है तो आप कहेंगे लखनऊ। तो उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान पूछा गया तो लखनऊ कर दीजिएगा। भारत की राजधानी कहाँ पर है तो आप कहेंगे दिल्ली, है ना, न्यू दिल्ली। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में दिल्ली हो जाएगा। अब आप समझ गए, आपको आसान हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि पान अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र स्थित है। तो पान अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र जो आपका स्थित है, याद रखिएगा ये महोबा में स्थित है। कहाँ पर? महोबा में स्थित है। वैसे तो ये सारे क्वेश्चन आपके संस्थानों में आना चाहिए था, है ना, लेकिन यहाँ पर भी अगर आपके कवर हो गए तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, उत्तर प्रदेश बीज विकास निगम स्थित है। तो उत्तर प्रदेश बीज विकास निगम जो आपका स्थित है ये लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर? लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले यहाँ पर जो आपके ऑप्शन हैं इनको एक बार देख लेते हैं। महोबा में क्या है आपका? पान अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र। लखनऊ में अभी आपने देख लिया उत्तर प्रदेश बीज विकास निगम है। उसके बाद शाहजहाँपुर को भी आपको याद रखना है। यहाँ पर centre for sugarcane biotechnology है। क्या है? Centre for, centre for Centre for sugar cane, centre for sugar cane, sugar cane biotechnology, biotechnology कहाँ पर स्थित है? तो ये शाहजहाँपुर में स्थित है। उत्तर प्रदेश गन, गन्ना शोध परिषद कहाँ पर स्थित है? शाहजहाँपुर में। उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद शाहजहाँपुर, फिर से रिपीट कर दिया मैंने, अब आप याद रखिएगा। रानी लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय कृषि विश्वविद्यालय कौन सा? रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय कृषि विश्वविद्यालय, राष्ट्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये झांसी में स्थित है। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है सरदार पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थित है। तो आपका जो सरदार पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थित है ये मेरठ में स्थित है। झांसी में आपने अभी देखा रानी लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय कृषि विश्वविद्यालय। कानपुर में आपका जो है चंद्रशेखर आज़ाद, चंद्रशेखर, चंद्रशेखर, ये कुछ ही विश्वविद्यालय हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। उत्तर प्रदेश के कृषि विश्वविद्यालय हैं, आपसे पूछे जा सकते हैं। तो चंद्रशेखर आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद कृषि विश्वविद्यालय कानपुर में है। वहीं फैजाबाद में आचार्य नरेंद्र देव, आपको याद रखना है आचार्य नरेंद्र देव, नरेंद्र देव कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है? फैजाबाद में है। तो आपको चार ही याद रखना है, झांसी, मेरठ, कानपुर, फैजाबाद, ठीक। एक बांदा में भी है, और बांदा का जो कृषि विश्वविद्यालय उसका नाम ही है बांदा कृषि विश्वविद्यालय, तो ये तो आप बता ही देंगे बांदा में है, है ना। आचार्य नरेंद्र नरेंद्र देव कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो अभी अभी आपने देखा कहाँ पर स्थित है, बताइए। आचार्य नरेंद्र देव फैजाबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं जो कि आपसे है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान स्थित है। मैं अभी अभी आपको बताई हूँ कि ये आपका दिल्ली में है। उत्तर प्रदेश अगर पूछा जाए, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान पूछा जाए तो आंसर आपका लखनऊ होगा, ठीक है। क्या होगा? लखनऊ होगा। मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन अब आपसे थोड़ा सा प्रमुख नगरों के उपनाम के बारे में है, जैसे अमरूद नगरी किसे कहते हैं, आपका जो है मेरठ को क्या कहते हैं, कालीन नगरी किसे कहते हैं, जामू नगरी किसे कहते हैं, ये सब क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी पूछे जा सकते हैं, भूलना मत इन सब चीज़ों को। अमरूद नगरी के नाम से आपका क्या फेमस है? प्रयागराज को अमरूद नगरी के नाम से जाना जाता है। किसको? प्रयागराज को। मेरठ को हम लोग जो है कैंची नगरी के नाम से जानते हैं। किसके नाम नाम से? कैंची नगरी, कैंची नगरी कहें। साथ ही साथ क्रांति नगरी, कैंची और क्रांति, बस आप यहाँ पे याद रख याद रखना है कि क्रांति नगरी, और पूछा जाए आपसे कैंची नगरी पूछा जाए तो दोनों आंसर आपका मेरठ होगा। प्रतापगढ़ जो है, यहाँ जो है आंवला बहुत ज़्यादा फेमस है प्रतापगढ़ में, तो आंवला जो नगरी है वो आपका प्रतापगढ़ है, याद रखिएगा। अपार्ट फ्रॉम this अगर हम बात करें आपके कानपुर की, तो कानपुर जो है आपका उद्योग नगर है, ठीक है, उद्योग नगरी इसको कहा जाता है। साथ ही साथ इसको चर्म नगर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चर्म नगर, चर्म नगर भी इसे कहा जाता है, ठीक।
और उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर अगर आपसे कहा जाए तो भी आपका कानपुर ही होगा। उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर, उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर क्या है आपका? कानपुर। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है जामू नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो जामू नगरी के नाम से आपका जो है रामपुर को जाना जाता है। किसको? रामपुर को। जौनपुर को हम लोग जो है सिराज हिंद या पूर्व के सिराज के नाम से जानते हैं। पूर्व का सिराज, पूर्व का सिराज कहा जाए या फिर आपसे सिराज हिंद पूछा जाए, आंसर आपका एक ही होना चाहिए, क्या? जौनपुर। ठीक। भदोही को हम लोग कालीन नगरी के नाम से जानते हैं। किस नाम से? कालीन नगरी। यहाँ की कालीन बहुत ज़्यादा फेमस है। अ, शायद आप लोगों में से कोई भदोही से है भी, कमेंट में मुझे बोला था एक बार, तो आपको पता होगा कि वहाँ पर कालीन बहुत ज़्यादा फेमस है। अगर मैं बात करूँ फिरोजाबाद की, तो फिरोजाबाद में बेसिकली लड़कियों वाला सामान मिलता है, जैसे यहाँ पर चूड़ी, यहाँ की चूड़ी बहुत ज़्यादा फेमस है तो इसको चूड़ी नगरी कहा जाता है। साथ ही साथ इसे सुहाग नगरी भी कहा जाता है। चूड़ी नगरी या सुहाग नगरी पूछा जाए तो दोनों आपको याद रखना है, चूड़ी नगरी और सुहाग नगरी फिरोजाबाद को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, उत्तर प्रदेश का सो विंडो किसे कहते हैं? तो उत्तर प्रदेश का सो विंडो जो है हम नोएडा को कहते हैं। किसको? नोएडा को कहते हैं। कानपुर को उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर कहते हैं। मेरठ किस लिए फेमस है? क्रांति नगरी और कैंची नगरी के नाम से। प्रयागराज को हम अमरूद नगरी कहते हैं। आंवला नगरी किसे कहते हैं? अभी आपने देखा ही है कि आंवला नगरी हम प्रतापगढ़ को कहते हैं। किसको? प्रतापगढ़ को कहते हैं, है ना। मेरठ को कैंची और क्रांति नगरी प्रयागराज अभी देखा। कानपुर को हम क्या कहते हैं? इसको हम चर्मनगर कहते हैं। नेक्स्ट है आपसे धान का कटोरा किसे कहते हैं? तो धान का कटोरा चंदौली को कहते हैं। किसको? चंदौली को कहते हैं। ठीक है, फिरोजाबाद में क्या फेमस है आप सभी को मैं बता चुकी हूँ, सुहाग नगरी, चूड़ी नगरी, चूड़ी यहाँ की बहुत फेमस है। मुरादाबाद, मुरादाबाद काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो मुरादाबाद में पीतल के बर्तन फेमस हैं, तो इसको पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? पीतल नगरी। और इसे जो है, अ, बर्तनों के शहर के नाम से भी जाना जाता है। बर्तनों का शहर कहा जाए या फिर आपसे क्या कहा जाए, पीतल नगरी। ओके, चंदौली आपको पता ही चल गया। जौनपुर आपको मैं बता चुकी हूँ, सिराज ए हिंद, पूर्व का सिराज से ही कहा जाता है। ठीक, आंसर क्या होगा? चंदौली होगा, धान का कटोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, आ, काकोरी मेला कहाँ लगता है? कुछ क्वेश्चन मैंने यहाँ पर मेलों के भी रखे हैं क्योंकि जो फेमस मेले हैं वो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। पहला तो ये काकोरी मेला नहीं होता है, ये क्या होता है आपका? ककोरा मेला होता है। क्या होता है? ककोरा। काकोरी तो आपका कांड है, ठीक है। ककोरा मेला, ककोरा जो मेला लगता है ये कहाँ पर लगता है? तो याद रखिएगा ये जो मेला है हमारा बदायूं में लगता है। इनमें से ऑप्शन, अ, शायद गलती से एक आध, अ, हो नहीं पाया है, आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर बलिया में बदायूं कर लीजिएगा। ये जो आपका मेला है आपका ककोरा मेला, ये बदायूं में लगता है। ठीक है, अगर मैं बात करूँ आगरा की, तो आगरा में आपका लटेश्वर मेला लगता है। कौन सा? लटेश्वर मेला हमारा आगरा में लगता है। कौन सा मेला? लटेश्वर मेला।
अगर मैं बात करूं मेरठ की, तो मेरठ में आपका जो है दो मेले बहुत फेमस हैं। एक तो आपको याद रखना है नौचंदी मेला। कौन सा मेला? नौचंदी मेला हमारा कहाँ पर लगता है? मेरठ में लगता है। और एक है आपका आ, सखना मेला। कौन सा? सखना मेला। ये दो मेले आपको याद रखने हैं मेरठ में। हापुड़ में आपका एक मेला मेला लगता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कौन सा? गढ़मुक्तेश्वर। गढ़मुक्तेश्वर जो मेला है हमारा कहाँ पर लगता है? गढ़मुक्तेश्वर मेला जो है हमारा हापुड़ में लगता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, कालिंजर मेला कहाँ लगता है? बताइए। कालिंजर मेला ये भी बहुत फेमस मेला है। तो जो कालिंजर मेला है ये बांदा में लगता है। कहाँ पर? बांदा में लगता है, याद रखिएगा। महोबा में कौन सा मेला लगता है आपका? कजरी मेला। कौन सा? कजरी मेला आपका जो है कहाँ पर लगता है? ये महोबा में लगता है कजरी मेला। बलरामपुर में कौन सा मेला लगता है? देवी पाटन मेला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, देवी पाटन मेला। देवी पाटन मेला हमारा बलरामपुर में लगता है। कानपुर में कौन सा मेला लगता है? तो कानपुर में आपका, कानपुर में आपका ऐसा कोई मेला नहीं है जो आपको याद रखना हो, ठीक, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपसे देवी पाटन मेला। देवी पाटन मेला अभी अभी आप लोग पढ़ के आए हैं, ये बलरामपुर में लगता है। महोबा में कौन सा मेला लगता है? कजरी मेला। बांदा में अभी आपने देखा ही है कालिंजर मेला। और सीतापुर में आपका कौन सा मेला लगता है? तो सीतापुर में आपका नैमिषारण्य मेला लगता है। ये भी बहुत ज़्यादा फेमस है नैमिषारण्य मेला। जितने मेले मैं आपसे बस कह रही हूँ, इन अगर क्वेश्चन आता है तो इन्हीं से आ जाएगा, नहीं तो फिर आएगा ही नहीं, ठीक है। मैं इसलिए पढ़ा रही हूँ कि इनसे क्वेश्चन बनना बिल्कुल निश्चित है अगर आएगा तो, ठीक। नैमिषारण्य मेला। नेक्स्ट है आपसे चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है। चौधरी चरण सिंह अमौसी अंतर्राष्ट्रीय जो हवाई अड्डा है, चौधरी चरण सिंह अमौसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका बेसिकली स्थित है कहाँ पर? याद रखिएगा लखनऊ में। कहाँ पर? लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट आपसे है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले कानपुर में जो आपका हवाई अड्डा है कौन सा है? कानपुर में आपका चकेरी हवाई अड्डा है। कौन सा है? चकेरी हवाई अड्डा है। और इलाहाबाद में आपका जो है बमरौली है, कौन सा है? बमरौली हवाई अड्डा है, बमरौली हवाई अड्डा याद रखिएगा। आगरा में आपका पंडित दीनदयाल, कौन सा है आगरा में? आगरा में है आपका पंडित दीनदयाल, पंडित दीनदयाल हवाई अड्डा। कौन सा? पंडित दीनदयाल हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, भारतीय शास्त्रीय नृत्य को विदेशों में किसने लोकप्रिय बनाया? तो जो आपके भारतीय शास्त्रीय नृत्य हैं इनको विदेशों में लोकप्रिय बनाने का श्रेय उदय शंकर जी को जाता है। किसको? उदय शंकर जी को जाता है। और इन्होंने विदेशों में हमारे जो भारतीय शास्त्रीय नृत्य हैं इनको लोकप्रिय बनाया है, ठीक। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म जो है राजस्थान के उदयपुर में हुआ था। याद रखिएगा इनका संबंध राजस्थान के उदयपुर से है, राजस्थान के उदयपुर से है, ठीक। इनका जन्म उन्नीस सौ में हुआ था, इतना आपको याद नहीं रखना है। साथ ही साथ इनको जो है इस तौर पर आप याद रख सकते हैं कि पंडित रविशंकर के बड़े भाई थे। किसके? पंडित रविशंकर जो हैं आपके, इन्हीं के बड़े भाई थे, ठीक। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, तेरह ताली कहाँ का लोक नृत्य है? तो मैं आपको बता चुकी हूँ तेरह ताली कहाँ का है, राजस्थान का मैंने बताया था। लेकिन अगर आपको राजस्थान ऑप्शन में नहीं मिलता है तो आपको तेरह ताली दो जगह याद रखना है। एक तो मध्य प्रदेश में देखिए कुछ कुछ ऐसे लोक नृत्य हैं जो आपके एक, एक स्टेट के अलावा कहीं और भी किए जाते हैं। ऐसे यूपी के कई सारे लोक नृत्य हैं जो आपके मध्य प्रदेश में किए जाते हैं, है ना। तो ऐसे ही आपको याद रखना है, तेरह ताली में आपको दो जगह याद रखनी है। पहला तो आपको याद रखना है राजस्थान और दूसरा आपको याद रखना है कौन सा, आपको मध्य प्रदेश। तो तेरह ताली आपका मध्य प्रदेश का एक ऑप्शन आपको मिल ही जाएगा, ठीक। प्रसिद्ध जो आपके वादक हैं उस्ताद बिंदा खान द्वारा बजाए जाने वाला वाद्य यंत्र कौन सा है? तो याद रखिएगा कि आपके जो उस्ताद बिंदा खान द्वारा बजाए जाने वाला जो वाद्य यंत्र है वो कौन सा है? सारंगी। कौन सा है? सारंगी, याद रखिएगा आप लोग। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि डैश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में स्थित एक प्राचीन हिंदू मंदिर है जो चट्टानों को काटकर बनाए गए सबसे बड़े मंदिरों में से एक है। आपको बताना है कि कौन सा ऐसा मंदिर है जो चट्टानों से काटकर बनाया गया है। जब आप ये मंदिर देखेंगे तो इसकी खूबसूरती देख के आपको लगेगा कि काश मैं यहाँ पर एक बार जा पाऊँ। ये बहुत ही सुंदर मंदिर है और ये है आपका कैलाश मंदिर जो कि आपके एलोरा महाराष्ट्र में स्थित है और ये प्राचीन हिंदू मंदिर थे मंदिर है जो कि चट्टानों से काट कर बनाया गया है। चट्टानों को काट काट कर मंदिर अंदर ही बना दिया गया। आप देखिएगा, सर्च करिएगा इंटरनेट पर, बहुत खूबसूरत मंदिर है ये। तो एलोरा के मंदिर महाराष्ट्र में कहाँ पर है? एलोरा के मंदिर महाराष्ट्र में औरंगाबाद में है। कहाँ पर है? औरंगाबाद जिले में है। एक जिला है महाराष्ट्र का औरंगाबाद, यहाँ पर आपके स्थित है, ठीक। और ये जो कैलाश मंदिर है भगवान शिव को समर्पित है। ये जो आपका मंदिर है कैलाश मंदिर, इस मंदिर के बारे में आपको याद रखना है कि किस शैली में बना है। तो ये द्रविड़ शैली में बना है। अगर आप याद रख पाते हैं तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, द्रविड़ शैली में बना हुआ है। और इस मंदिर का निर्माण जरूर याद रखिएगा। इस मंदिर का निर्माण जो है आपके राष्ट्रकूट एक शासक थे, राष्ट्रकूट शासक जिनका नाम क्या था, इनका नाम था आपका कृष्ण प्रथम। कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि प्रसिद्ध बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म कहाँ हुआ था? तो हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म आपके जो है इलाहाबाद की लोकनाथ में हुआ था। कहाँ पर? इलाहाबाद की लोकनाथ में हुआ था। इनके जन्म से ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि इनका संबंध जो है किस वाद्य यंत्र से है। तो हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध बांसुरी से है। किससे है? बांसुरी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, मोहिनी अट्टम नृत्य रूप में निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो मोहिनी अट्टम जो है केरल का आपका बेसिकली आपका नृत्य है, तो केरल आपको याद रखना है, ठीक। यक्षगान कहाँ का है? तो यक्षगान कर्नाटक का है। यक्षगान आप लोग याद रखिएगा, यक्षगान का कर्नाटक का है। और उसके बाद अगर तमिलनाडु का पूछा जाए तो भरतनाट्यम कौन सा है? भरतनाट्यम जो है आपका एक शास्त्रीय नृत्य है, कहाँ का है? तो ये जो है आपके तमिलनाडु का है। उड़ीसा का कौन सा है? उड़ीसा का ओडिसी है। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, उड़ीसा का ओडिसी है। याद रखेंगे आप लोग कि नहीं, ये शास्त्रीय नृत्य हैं, इनको भूलना नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि ओणम किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश का सांस्कृतिक उत्सव है? तो मैंने कई बार आपको रिवीजन करवाया हुआ है कि ओणम कहाँ का है। तो ओणम जो है आपकी केरल का है। कहाँ का है? केरल का है। जब मैंने आपको महोत्सव पढ़ाए हैं तो वहाँ पर कई बार जिक्र किया है ओणम का। ओणम जो है आपका केरल राज्य का उत्सव है, ठीक। और ये जो आपका त्यौहार है राजा महाबली के स्वागत में मनाया जाता है। ओणम जो त्यौहार है ये किसके स्वागत में मनाया जाता है? राजा महाबली, राजा महाबली के स्वागत में मनाया जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस संगीत वाद्य यंत्र से है? तो उस्ताद जाकिर हुसैन का जो संबंध है वो तबला से है। किससे है? तबला से है, ठीक। सितार का संबंध किससे है? सितार का संबंध जो है पंडित रविशंकर से है। किससे है? पंडित रविशंकर जी से है, याद रखिएगा। तबला का संबंध जाकिर हुसैन जी से है। बांसुरी का जो संबंध है वो आपका हरिप्रसाद चौरसिया ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जो फेमस है उनको आप याद रख लीजिए, बाकी का आप नहीं याद रख पाएंगे इतना। यही आपके महत्वपूर्ण है, पूछा जाएगा तो इन्हीं से पूछ लिया जाएगा। सरोद का संबंध किससे है? तो सरोद वादन में अमजद अली खान आपको याद रखना है। किसको? अमजद अली खान को याद रखना है। किसको? अमजद अली खान को आपको याद रखना है, ठीक। सितार में पंडित रविशंकर को याद रखना है। किसको? सितार में पंडित रविशंकर को, तबला में जाकिर हुसैन जी को, बांसुरी में हरिप्रसाद चौरसिया को और सरोद में किसको याद रखना है? अमजद अली खान को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, किस राज्य में ड्री, ये त्री नहीं है, ठीक है, इसको ड्री कर लीजिएगा, ड्री उत्सव मनाया जाता है। ये तो कई बार आप लोग पढ़ चुके हैं और ये पूछा गया है UP triple S C U D A L D A का क्वेश्चन है आपका। तो ये जो है अरुणाचल प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है। आपातानी जनजाति है एक आपकी, कौन सी? आपातानी, ठीक है, आफातानी नहीं हुए, आपातानी, आपातानी जनजाति के द्वारा आपका जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है। कई लोगों को लग रहा होगा पेट की परीक्षा आ रही है, आफत तो आ ही रही है। आफत नहीं समझना है आपको, इसको लाइट वे में लेना है और पढ़ते रहना है, ठीक, सिलेक्शन आपका होगा। क्वेश्चन है आपसे, भारत में प्रसिद्ध नवकालेबारा उत्सव इनमें से किस राज्य से संबंधित है? तो ये भी आपका आया हुआ क्वेश्चन है पिछली बार की परीक्षा में और कई बार मैं रिवीजन भी करा चुकी हूँ। ये उड़ीसा का है। कहाँ का है? उड़ीसा का आपका उत्सव है नवकालेबारा। और ये जगन्नाथ मंदिर से जुड़ा एक प्राचीन उत्सव है। किससे? जगन्नाथ मंदिर से। जगन्नाथ मंदिर, जगन्नाथ रथ यात्रा के बारे में सुना ही होगा। जगन्नाथ आपके जो मंदिर हैं इनसे जुड़ा हुआ एक उत्सव है आपका, कौन सा? नवकालेबारा उत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि निम्नलिखित हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायकों में से किसका संबंध उत्तर प्रदेश से है? आपको बताना है किस शास्त्रीय गायक का संबंध यूपी से है। तो इनमें से यूपी में जो संबंध है बेसिकली ये हरि देवी नहीं है, ये सिद्धेश्वरी है। क्या है? सिद्धेश्वरी देवी है। यहाँ पर करेक्ट कर लीजिएगा, सिद्धेश्वरी देवी, सिद्धेश्वरी देवी। तो सिद्धेश्वरी देवी जो है इनका संबंध बेसिकली यूपी से है। किससे है? यूपी से है। तो आपको फोर्थ ऑप्शन अपना करेक्ट कर लेना है। ये बनारस घराने से संबंधित थी। किससे? बनारस घराने से संबंधित थी, बनारस घराने से संबंधित थी, याद रखिएगा आप लोग, ठीक।
मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है आपसे प्रसिद्ध उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो बिस्मिल्लाह खान जी का संबंध शहनाई से है। किससे है? शहनाई से है। और इनके बारे में आप लोग याद रखिएगा, ये भारत में शहनाई वादक के रूप में बहुत ही फेमस रहे हैं। इनका जन्म जो है, अगर हम बात करें बिस्मिल्लाह खान जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो इनका जन्म बिहार में हुआ था। कहाँ पर? बिहार के डुमराव में हुआ था। बिहार की एक जगह है डुमराव, डुमराव, डुमराव में हुआ था। 1916 में इनका जन्म हुआ था। कब? 1916 में इनका जन्म हुआ था। इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया, पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया, पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया और इनको भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। तो आप इनके बारे में तो ज़रूर से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं है, तो आपको इनमें से बताना है किसका संबंध यूपी से बेसिकली नहीं है। तो यूपी से किसका संबंध नहीं है? कठपुतली का नहीं है। किसका नहीं है? कठपुतली नाच का नहीं है। मयूर नृत्य का है, आपकी रासलीला का है और आपका जो है रासलीला का है और साथ ही साथ आपका जो है यहाँ पर चरकुला है ये, ठीक है, चरकुला। चरकुला का संबंध भी आपके यूपी से है, लेकिन कठपुतली नाच का संबंध यूपी से नहीं है। इस नहीं को देखिएगा, आपको ये ढूंढना है किसका संबंध आपके यूपी से नहीं है। अब यूपी में आपको जो है कुछ नृत्य जो है मैं बताने वाली हूँ, उनको आपको भूलना नहीं है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आपको चरकोला याद रखना है। कौन सा? चरकोला याद रखना है। चरकोला के बाद आपको याद रखना है पाई डंडा। कौन सा? पाई डंडा। पाई डंडा, चरकोला, राई, ठीक है, राई, नटवरी, राई, नटवरी, कर्मा, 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 रासलीला, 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 नौटंकी, नौटंकी, नौटंकी के अलावा कजरी, कजरी और मयूर। ये आपके जो नृत्य हैं ये यूपी के नृत्य हैं। कठपुतली नाच जो है राजस्थान का है। कठपुतली नाच कहाँ का है? राजस्थान का है, राजस्थान का कठपुतली नाच, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, पंडित शिव कुमार शर्मा किसके वादक हैं? तो इस क्वेश्चन पर एक लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी, पंडित शिव कुमार शर्मा तो ये तो कोई एडजस्ट ही नहीं करते, उनके हिसाब से यही था। तो देख लीजिए यूपी ट्रिपल एस सी आपके जो जूनियर इंजीनियर तकनीकी भर्ती शिक्षक पर आपकी परीक्षा है उसमें पूछा गया है UP triple S C junior engineer तकनीकी भर्ती परीक्षा में, ठीक। तो उसमें पूछा गया है पंडित शिव कुमार शर्मा जो है किसके वादक हैं, तो याद रखिएगा ये बेसिकली संतूर वादक हैं। क्या हैं ये? बेसिकली आपके संतूर वादक हैं। क्या हैं? संतूर वादक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, जो कि आपसे है कि भारत में किसको पिकासो के तौर पर जाना जाता है? तो भारत में पिकासो के तौर पर बेसिकली आपके मकबूल फिदा हुसैन को जाना जाता है। किसको? मकबूल फिदा हुसैन को पिकासो के तौर पर जाना जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, जलीकट्टू डैश के साथ जुड़ा हुआ है। जलीकट्टू किसके साथ जुड़ा हुआ है? कई बार मैं बता चुकी हूँ, जलीकट्टू एक तमिलनाडु का प्रसिद्ध त्यौहार है। कहाँ का है ये? तमिलनाडु का प्रसिद्ध त्यौहार है और इसका जो संबंध है वो पोंगल से है। किससे है? पोंगल त्यौहार से इसका जो है संबंध है। मैं बहुत बार जिक्र कर चुकी हूँ इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, कलरव पक्षी महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो कलरव पक्षी महोत्सव जो है ये इसका जो संबंध है, ये देखिए करंट के क्वेश्चन है यहाँ पर। अब बिल्कुल आपको ये नहीं सोचना है कि ये कहाँ से आए हैं, ये महोत्सव हैं आपके 2021 और 2022 के जो सेलिब्रेट हुए हैं। तो ध्यान से अपना जो है पढ़िएगा इन सब चीज़ों को, इधर उधर से ध्यान हटा दीजिए और बिल्कुल फोकस रहिए वीडियो पर, तो आधी से ज़्यादा चीज़ें आपको ऐसे ही याद हो जाएंगी। कलरव जो पक्षी महोत्सव है इसका संबंध बिहार से है। कहाँ से है? बिहार से है। जमुई, जमुई उत्सव का भी संबंध आपके कहाँ से है? बिहार से है। उत्तर प्रदेश में अभी आप देखेंगे कई सारे आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट है आपसे काला नमक चावल उत्सव, स्ट्रॉबेरी उत्सव, गुड़ उत्सव और केला महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, याद रखिएगा। काला नमक चावल उत्सव, स्ट्रॉबेरी उत्सव, गुड़ महोत्सव और केला महोत्सव का संबंध यूपी से है। कहाँ से है आपका? यूपी से। फिर से ऑप्शन नहीं है यहाँ पर। चलिए आज बहुत ज़्यादा इसमें हुआ है कुछ कुछ, उत्तर प्रदेश कर लीजिएगा, इनका संबंध उत्तर प्रदेश से है, ठीक। सिद्धार्थनगर में आपका जो है काला नमक चावल उत्सव सेलिब्रेट किया गया। कहाँ पर? सिद्धार्थनगर में। ये भी आपको याद रखना है कहाँ पर कौन सा उत्सव सेलिब्रेट किया गया है। अगर हम बात करें स्ट्रॉबेरी की, मैंने काला नमक चावल की बात की है अभी। काला नमक चावल उत्सव आपका सेलिब्रेट किया गया सिद्धार्थनगर में। स्ट्रॉबेरी जो है आपका उस स्ट्रॉबेरी महोत्सव आपका जो है सेलिब्रेट किया गया कहाँ पर? झांसी में। और गुड़ महोत्सव सेलिब्रेट किया गया आपका कहाँ पर? लखनऊ में। कहाँ पर? लखनऊ में। ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। केला महोत्सव जो है आपका ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया? तो कुशीनगर में। कहाँ पर? कुशीनगर में, कुशीनगर, ठीक, याद रखना है आपको। काला नमक चावल सिद्धार्थनगर, स्ट्रॉबेरी उत्सव झांसी, गुड़ महोत्सव लखनऊ, केला महोत्सव Kushinagar. Very very important. Move करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, सरहुल उत्सव का संबंध किस राज्य से है? कई बार आप लोग पढ़ चुके हैं सरहुल उत्सव का संबंध किस राज्य से है, बताइए आप लोग अब। तो सरहुल उत्सव का जो संबंध है, त्यौहार का जो संबंध है बेसिकली झारखंड से है। कहाँ से है? झारखंड से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, तोसाली शिल्प मेला, मिथुन संक्रांति त्यौहार, रज महोत्सव और नुआखाई का संबंध किससे है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नुआखाई। तो इनका जो संबंध है बेसिकली उड़ीसा से है। कहाँ से है? उड़ीसा से है, याद रखिएगा उड़ीसा से है। अगर मैं बात करूँ उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड में हरेला उत्सव आपका सेलिब्रेट होता है। कौन सा उत्सव? हरेला उत्सव सेलिब्रेट होता है। एंड, uh, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है आपका इस बार ऋषिकेश में आपका सेलिब्रेट किया गया, अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव ऋषिकेश में। ओके, अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव, योग महोत्सव उत्तराखंड में कहाँ पर? ऋषिकेश में। उत्तराखंड में ऋषिकेश में आपका सेलिब्रेट किया गया। याद रखेंगे आप लोग कि नहीं। अगर मैं बात करूं पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल में आपका डोल, कौन सा? डोल उत्सव। डोल उत्सव आपका जो है, डोल यात्रा कहें, डोल उत्सव आप ये सेलिब्रेट किया गया। और साथ ही साथ ग्यारहवां सांस्कृतिक महोत्सव भी यहीं पर सेलिब्रेट किया गया है। गोवा में अगर हम बात करें तो गोवा में आपका सिंगोमो, शिंगोमो महोत्सव, कौन सा? सिंगोमो महोत्सव, शिंगोमो लिखा हुआ है ये सिंगोमो महोत्सव। और आपका साओ साओ जोआ जो, साओ जोआ जो आपका उत्सव है, ये भी आपका गोवा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके साओ जोआ जो से ही है, तो आपको तो पता ही चल ही गया है कि इसका संबंध हमारे गोवा से है। मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में आपका मांडू महोत्सव, कौन सा मांडू महोत्सव आपका चर्चाओं में रहा, मांडू महोत्सव। और आपका नमस्ते ओरछा, नमस्ते ओरछा, नमस्ते ओरछा। साथ ही साथ आपका शिव ज्योति अर्पण आपका महोत्सव, ये भी आपका मध्य प्रदेश से संबंधित है। अगर हम बात करें महाराष्ट्र की तो आपके जो है दही हांडी, गुड़ी पड़वा, काला घोड़ा महोत्सव, ये आपका कहाँ से संबंधित है? महाराष्ट्र से। अरुणाचल प्रदेश से ड्री महोत्सव मैं आपको बता ही चुकी हूँ। और साथ ही साथ आपका सुलंग त्यौहार, बुरग्या त्यौहार मैंने आपको कई बार बताया, बुरग्या कहें या तुरग्या कहें, आपका अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो है गुड़ी पड़वा से ही संबंधित है, देख लेते हैं इसको। गुड़ी पड़वा, काला घोड़ा महोत्सव, दही हांडी उत्सव का संबंध किस राज्य से है? अभी अभी आपने देखा महाराष्ट्र से इनका संबंध है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल किस राज्य से संबंधित है? तो चेरी ब्लॉसम भी एक महत्वपूर्ण है, तो चेरी ब्लॉसम को आपको याद रखना है। चेरी ब्लॉसम का संबंध मणिपुर से है। किससे है? मणिपुर से है। अगर मैं बात करूं मणिपुर के अन्य उत्सवों के बारे में तो एक तो चेरी ब्लॉसम आपको याद रखना है और दूसरा आपको याद रखना है कचाई लेमन महोत्सव। कचाई लेमन महोत्सव कौन सा? कचाई लेमन फेस्टिवल का है, महोत्सव का ये आपका कहाँ से संबंधित है? मणिपुर से। चेरी ब्लॉसम आपने देख ही लिया है। ठीक, मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, मेदराम जातारा का संबंध किस राज्य से है? तो मेदराम जातारा आपको बताना है, मेदराम जातारा का संबंध आपके तेलंगाना से है। कहाँ से है? तेलंगाना से है। तेलंगाना में अगर हम बात करें अन्य त्यौहार तो बोनालू आपका जो पर्व है, बोनालू पर्व आपको याद रखना है, बोनालू, मेदराम जातारा और आपका बथुकम्बा उत्सव, बथुकम्बा कौन सा? बथुकम्मा, बथुकम्मा उत्सव जो है ये सब के सब तेलंगाना से ही संबंधित हैं, तो तीनों आपको याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। खारची उत्सव का संबंध किस राज्य से है? खारची उत्सव का संबंध त्रिपुरा से। कहाँ से है? त्रिपुरा से है। याद रखेंगे कि नहीं? याद रखिएगा, नहीं तो फिर खेला हो जाएगा एग्जाम में। ठीक, मणिपुर में आप लोगों ने देख ही लिया है कचाई लेमन फेस्टिवल और चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल, है ना। सो मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ से हैं, भारत एवं विश्व के खेल से संबंधित आपको यहाँ पर प्रश्न मिलेंगे, तो यहाँ पर देख लेते हैं। और ये टॉपिक पढ़ाने से पहले मैं आपको ये बोलना चाहती हूँ कि जो आपका सम्मान और जो आपके पुरस्कार वाला जो आपका टॉपिक है एक, तो ये मैंने वीडियो अभी दो दिन पहले ही बहुत अच्छा एक वीडियो बनाया है, आपका तीस मिनट का I think video होगा, तीस पैंतीस मिनट का। वो वीडियो आप देख लीजिएगा तो करंट में आपका जो करंट अफेयर्स आना है, साथ ही साथ आपके general awareness जो आनी है, दोनों का ही टॉपिक में कवर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, तो सम्मान और आपको जो है पुरस्कार यहाँ पर नहीं पढ़ाए जाएंगे, वहाँ से आप पढ़ लीजिएगा। ठीक, अब देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन आपसे है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में तीन स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो पहले तो हम एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 के बारे में जान लेते हैं कि भाई इनका आयोजन कहाँ पर हुआ था। तो आयोजन आपको याद रखना है कहाँ पर, उलान बटोर में। कहाँ पर? उलान बटोर में। ये जगह है, कोई जानवर नहीं है, ठीक है। उलान बटोर मंगोलिया, उलान बटोर मंगोलिया।
ठीक, तो कहाँ आयोजन हुआ? उलान बटोर मंगोलिया में इनका आयोजन हुआ है। ओके, भारत में जो है आपके एक व्यक्ति हैं जिनका नाम क्या है? रवि कुमार दहिया जी। रवि कुमार दहिया जी आपके एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में तीन स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। ठीक, तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा होगा? रवि कुमार दहिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, वन मिनट आप लोग दीजिएगा, अभी आपको चारों ऑप्शन दिख जाएंगे। क्वेश्चन है आपसे, पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो पुरुष हॉकी आपके जो एशिया कप हैं इनका आयोजन 2022 में आपके जाकार्ता में कहाँ किया गया? कहाँ पर? जाकार्ता इंडोनेशिया में इनका आयोजन किया गया। जाकार्ता इंडोनेशिया, याद रखिएगा आप लोग। विजेता कौन रहा है? तो विजेता आपके दक्षिण कोरिया रहे हैं। कौन बन रहे हैं? दक्षिण कोरिया रहे हैं। ठीक है, उप विजेता आपके मलेशिया रहे हैं। कौन रहे हैं? मलेशिया रहे हैं। और इस टूर्नामेंट में भारत ने जापान को हराकर तीसरा जो है अपना स्थान प्राप्त किया है। कौन सा तीसरा स्थान आपका प्राप्त किया? थर्ड स्थान पर आपका भारत रहा है। ठीक, तो आपको आपका आंसर मिल गया होगा कहाँ पर? जाकार्ता में। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि सातवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में विजेता रहा। तो याद रखिएगा सातवां आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन पहला तो आपको याद होना चाहिए कहाँ पर हुआ है। तो इनका आयोजन जो है आपके ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। कहाँ पर हुआ है? ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। और विजेता भी आपके कौन रहे हैं? विजेता भी आपके ऑस्ट्रेलिया ही रहे हैं। कौन रहे हैं? विजेता भी आपके ऑस्ट्रेलिया ही रहे हैं। ठीक, उपविजेता कौन रहे हैं? तो उपविजेता आपके भारत रहे हैं। उपविजेता इस बार के कौन रहे हैं? आपके भारत रहे हैं। ठीक, और ऑस्ट्रेलिया ने पांचवी बार ये खिताब जीता है। ये पांचवी बार इन्होंने इसमें खिताब जीता हुआ है, याद रखिएगा। ठीक, सो यहाँ पर आपको आपका आंसर मिल ही गया होगा कि विजेता कौन रहा है? ऑस्ट्रेलिया रहा है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy के विजेता रहे। तो आपका जो बारहवां Syed Mushtaq Ali T twenty trophy है इसके जो विजेता रहे हैं याद रखिएगा आपके तमिलनाडु रहे हैं। Syed Mushtaq Ali T twenty trophy जो है इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो इसका आयोजन आपके दिल्ली में हुआ था। कहाँ पर? दिल्ली में हुआ था। और तमिलनाडु इसमें विजेता रहे हैं। उपविजेता के तौर पर आपके कौन रहे हैं? तो उपविजेता भी आपको याद रखना है। उपविजेता के तौर पर आपका कर्नाटक रहा है। कौन रहा है? कर्नाटक रहा है। ठीक, तमिलनाडु के कप्तान कौन थे? तमिलनाडु के कप्तान थे विजय शंकर। कौन थे? विजय शंकर। और कर्नाटक के कप्तान कौन थे? मनीष पांडे। कौन थे? मनीष पांडे। मनीष पांडे। ठीक, और फाइनल में जो आपका मैन ऑफ द मैच दिया गया वो किसको दिया गया? शाहरुख खान को दिया गया, तमिलनाडु। किसको? शाहरुख खान को दिया गया है। शाहरुख खान तमिलनाडु, शाहरुख खान तमिलनाडु को इनको फाइनल में man of the man of the match दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि इंडियन प्रीमियर लीग की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन रहे हैं? तो इंडियन प्रीमियर लीग जो आपका पंद्रहवां संस्करण हुआ है 2022 में, तो इसमें आपका जो सबसे महंगे जो खिलाड़ी रहे हैं नीलामी में वो ईशान किशन रहे। कौन रहे हैं? ईशान किशन रहे हैं। ये आपके मुंबई इंडियंस से हैं। किससे हैं? मुंबई इंडियंस से हैं। और ये सबसे महंगे आपके खिलाड़ी रहे हैं, मुंबई इंडियंस से हैं।
सेकंड नंबर पर आपके कौन रहे हैं? तो सेकंड नंबर पर भी आपको याद रखना है दूसरे नंबर के सबसे महंगे खिलाड़ी चाहर जी रहे हैं। कौन रहे हैं? चाहर जी रहे हैं और ये चेन्नई सुपर किंग्स से हैं। किससे हैं? चेन्नई सुपर किंग्स से हैं, चेन्नई सुपर किंग्स, ठीक, याद रखिएगा। और यश ढुल जो हैं, यश ढुल को दिल्ली कैपिटल्स ने आपका जो है पचास लाख रुपए में खरीदा था भारतीय अंडर नाइनटीन टीम के कप्तान के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। तो ये देखिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ विश्व कप के बारे में पूछा जा रहा है आपसे और ये मैंने करंट में बताया है आपको। तो याद रखिएगा कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ जो है इसका आयोजन जो किया जाएगा आपका ओमान में किया जाएगा। कहाँ पर? ओमान में किया जाएगा और 2024 में किया जाएगा। कब? 2024 में किया जाएगा। तो आंसर आपका थर्ड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, तेईसवां राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? बताइए आप लोग, तेईसवां राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? आपका ये जो किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा। मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में आपका आयोजन किया जाएगा। मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में इनका आयोजन किया जाएगा। कब? 2026 में किया जाएगा। तेईसवां आपका जो राष्ट्रमंडल खेल है इनका आयोजन ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में किया जाएगा। याद रखिएगा आप लोग, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का शुभंकर नहीं सॉरी आयोजन कहाँ किया गया? चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन कहाँ पर किया गया है बताइए। तो आपका जो चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हरियाणा में किया गया है। कहाँ पर? हरियाणा में किया गया है 2022 में हरियाणा में किया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि एडमिरल कप किससे संबंधित है? तो बताइए एडमिरल कप किससे संबंधित है? जो एडमिरल कप है आपका वो आपका बेसिकली नौकायान से संबंधित है। किससे? नौका दौड़ से संबंधित है। नौका दौड़ से संबंधित है आपका एडमिरल कप। तो नौकायान यानी कि नौका दौड़ से संबंधित है। और इस कप का जो आरंभ है वो आपका 1957 में हुआ था। कब? 1957 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, किस महिला खिलाड़ी ने प्रथम बार ओलंपिक में आपका जो है पदक जीता था? तो ये देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आई थिंक 99% लोगों को ये आंसर पता भी होगा। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी जो पहली बार ओलंपिक खेलों में पदक लाई थी वो कर्णम मल्लेश्वरी जी थी। कौन थी? कर्णम मल्लेश्वरी जी थी, ठीक। ये क्या थी आपकी? वेट लिफ्टर हैं, भारतोल्लक खिलाड़ी हैं। क्या है? वेट लिफ्टर हैं, याद रखिएगा। ये भी पता होना चाहिए कि क्या है आपकी, किस चीज़ में आपकी लाई है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ भारतोल्लक खिलाड़ी। इसके अलावा जो अभी आपके राष्ट्रमंडल खेल हुए हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स हुए हैं, उसका भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है। आप जब चैनल पर जाएंगे ना तो आपको हर एक चीज़ का वीडियो मिलेगा। बस आपको अपनी प्यारी सी आंखों से वो वीडियो देखना है और आपको समझना है, नोट करना है, ठीक। वरना तो ऐसे हर एक चैनल पर वीडियोस पड़े हुए हैं, बुक्स में भी इतना सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करें अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हमारा भारतीय अनुसंधान संगठनों से है।
सो आइए इसको भी फटाफट से देख लेते हैं। क्वेश्चन है आपसे कि भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान स्थित है। भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान नागपुर में स्थित है। कहाँ पर? नागपुर में स्थित है, याद रखिएगा। और इसके दो रीजनल स्टेशन भी हैं। ये जो आपका भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान है ना, ये नागपुर महाराष्ट्र में जो स्थित है। नागपुर कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में है, ये भी पता होना चाहिए भाई कहाँ पर आपका किस राज्य में कौन सा स्थान है। तो इसके दो अन्य जो आपके रीजनल स्टेशन हैं वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ। इनके रीजनल स्टेशन कहाँ कहाँ पर है। Regional station, S T A T I O N station. तो एक जो है आपका सिरसा में है। कहाँ पर है? सिरसा। ये सिरसा कहाँ पर है? तो ये हरियाणा में है। सिरसा हरियाणा में है। एंड दूसरा आप लोगों को याद रखना है कोयम्बटूर। तो कोयम्बटूर तो आप लोगों को पता ही होगा, बहुत फेमस जगह है। कहाँ पर है, किस राज्य में है? तमिलनाडु में है। तो ये आप, आपको याद रखना है। कुछ आपको जो है अनुसंधान केंद्र में अपने मन से बताने वाली हूँ, वो आपको याद रखना है। अपार्ट फ्रॉम this मैंने अनुसंधान संस्थान की एक पूरी की पूरी वीडियो बनाई, बहुत छोटी सी वीडियो दस मिनट की, वो आप देख लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, केंद्रीय, केंद्रीय मेरी तरफ से देख लीजिए, केंद्रीय कांच, केंद्रीय कांच एवं केंद्रीय कांच एवं सिरामिक, केंद्रीय कांच एवं सिरामिक अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान संस्थान। तो केंद्रीय श्रमिक अनुसंधान संस्थान आपका कोलकाता में स्थित है। कहाँ पर है? कोलकाता में स्थित है। केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान, तो ये तो धनबाद में है। केंद्रीय खनन, केंद्रीय खनन एवं ईंधन, केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान, ईंधन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये आपका धनबाद में है। कहाँ पर है? धनबाद में है, याद रखिएगा। केंद्रीय आपका चर्म अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान। तो आपको पता चल गया है अभी कि हमारा जो है चर्म नगरी के नाम से किसको जाना जाता है। तो आपका, आपने यहाँ पर देखा था कि आपके जो है कानपुर को जाना जाता है, लेकिन केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान कानपुर मत कर दीजिएगा, चेन्नई करना है यहाँ पर आपको, ठीक है। इसके बाद आपको याद रखना है केंद्रीय उपोष्ण, कौन सा? केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर? लखनऊ में। अन्य संस्थानों के लिए आप वो वीडियो देख सकते हैं। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं बार बार उन वीडियोस को देखने को क्यों कह रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि वो वीडियोस भी बने हुए हैं। तो बस आपके लिए इसीलिए मैं बार बार बता देती हूँ ताकि आपको पता रहे कि हाँ वो वीडियोज़ भी हैं, ठीक। बाकी मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि गुरु अंगद देव पशु चिकित्सालय और पशु विज्ञान विश्वविद्यालय पंजाब के किस शहर में स्थित है? तो ये लुधियाना में है। कहाँ पर है? लुधियाना में है, याद रखिएगा आप लोग। और इसकी स्थापना आपकी 2005 में की गई थी। कब? 2005 में की गई थी। नेक्स्ट है आपसे कि भारत का हिमाद्री स्टेशन स्थित है। बताइए भारत का हिमाद्री स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो भारत का जो हिमाद्री स्टेशन है वो आर्कटिक में स्थित है। कहाँ पर है? आर्कटिक में स्थित है, ठीक।
और वर्ष 2008 में आपके भारत सरकार ने विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा हिमाद्री अनुसंधान स्टेशन की स्थापना की गई थी। किसकी? हिमाद्री अनुसंधान स्टेशन की स्थापना की गई थी आपके कहाँ पर? आर्कटिक में। याद रखेंगे आप लोग। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि केंद्रीय उपोष्ण उद्यान संस्थान स्थित है। तो केंद्रीय उपोष्ण उद्यान संस्थान जो है आपके लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर? लखनऊ में स्थित है। याद रखिएगा आप लोग इसको। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि भारत के राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत कब स्थापित किया गया? तो याद रखिएगा कि भारत के राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन को विज्ञान और आपके प्रौद्योगिकी विभाग के तहत सेवनटीन सिक्सटी सेवन में, कब? सेवनटीन सिक्सटी सेवन में स्थापित किया गया था। तो आपका आंसर कौन सा करेक्ट होगा? थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा यहाँ पर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कानपुर में है। कहाँ पर? कानपुर। सत्य हरिश्चंद्र मैं आपको बता रही थी, सत्य हरिश्चंद्र, सत्य हरिश्चंद्र भी इन्हीं की रचना है। तो आपको याद रखना है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को आधुनिक हिंदी साहित्य का पिता कहा जाता है और साथ ही साथ इनकी जो रचनाएं हैं वो महत्वपूर्ण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, हिंदी नाटक अंधेर नगरी के रचयिता हैं। तो जो आपका अंधेर नगरी है, अंधेर नगरी के जो रचयिता हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ही हैं। कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ही हैं। और हरिश्चंद्र जी का जन्म जो है वाराणसी में ही हुआ था। ठीक है, वाराणसी में। वाराणसी कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश में आपके काशी वाराणसी में इनका जन्म हुआ था। कवि वचन सुधा के नाम से इन्होंने पत्रिका भी संपादित की थी। किस नाम से? कवि वचन सुधा। कवि वचन सुधा, कवि वचन सुधा जो पत्रिका है इनके द्वारा ही बेसिकली इसका प्रकाशन किया गया था। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस, किसने हिंद स्वराज पुस्तक लिखी? तो हिंद स्वराज जो पुस्तक है ये आपकी किसके द्वारा लिखी गई थी? आपको याद होगा महात्मा गांधी जी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई थी। ये जो पुस्तक है 1909 में इंग्लैंड के दक्षिण अफ्रीका से लौटते समय आपके जो है इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका लौटते समय जहाज पर लिखी गई थी ये पुस्तक इनके द्वारा। और ये गुजराती भाषा में लिखी गई। किसमें? गुजराती भाषा में आपकी लिखी थी इन्होंने, गांधी जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि the story of my experiment with truth के लेखक कौन है? तो the the story of my experiment with truth के जो लेखक हैं आपके मोहनदास के गांधी हैं, मोहनदास करमचंद गांधी जी हैं। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि द सूटेबल बॉय पुस्तक के लेखक हैं। द सूटेबल बॉय पुस्तक के जो लेखक हैं वो विक्रम सेठ हैं। कौन है? Vikram Seth. Next question, question है आपसे सुब्रमण्यम भारती डैश प्रसिद्ध हैं। तो ये आपके जो सुब्रमण्यम भारती जी प्रसिद्ध थे, ये बेसिकली आपका जो है कवि थे। क्या थे? कवि थे। और इनकी रचनाएं देशभक्ति की भावना से भरी हुई होती थी और इन्होंने इंडिया, विजय, स्वदेश मित्रन इन सभी का संपादन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, माई ट्रुथ नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो माई ट्रुथ जो है आपका, इस जो पुस्तक के लेखक हैं वो इंदिरा गांधी हैं। कौन है? इंदिरा गांधी हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, बीजक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये तो बचपन से आप लोग पढ़ते आ रहे हैं, बीजक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप लोग याद रखिएगा कबीर दास जी जो हैं बीजक पुस्तक के आपके लेखक माने जाते हैं। और ये जो बीजक पुस्तक है इसमें कबीर की जितनी शिक्षाएं हैं उन सभी को संग्रहित करके रखा गया है। कबीर दास जी जो है आपके निर्गुण शाखा के थे। किसके थे? निर्गुण शाखा जो है आपकी निर्गुण भक्ति शाखा के, ये आपके जो है कवि थे निर्गुण भक्ति के। एक है आपका सगुण भक्ति शाखा, एक है निर्गुण भक्ति शाखा, तो ये आपके निर्गुण शाखा से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, माई कंट्री माई लाइफ जो है किसकी आत्मकथा है? तो माई कंट्री माई लाइफ जो पुस्तक है ये आपकी लाल कृष्ण आडवाणी जी की आत्मकथा है। किसकी? लाल कृष्ण आडवाणी जी की जो है ये आत्मकथा है। और 19 मार्च 2008 को भारत के जो भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी थे, इन्होंने इस पुस्तक का विमोचन भी किया था। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसीलिए आपको बता दिया गया है। पुरस्कार और विजेता से मैंने यहाँ पर दो ही चार क्वेश्चन लिए हुए हैं, बाकी मैंने आपको बता ही दिया है कि आपको उस वीडियो को कवर कर लेना है। और मैं सोच रही हूँ कि मैं उन सभी वीडियोस की जो आपके लिए महत्वपूर्ण है उनका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आपको परेशानी नहीं होगी। तो मैं जी I tag का, पुरस्कार एवं विजेता का जितने भी महत्वपूर्ण वीडियोज़ हैं वो सभी आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। ठीक, निम्नलिखित पुरस्कारों में से कौन सा पुरस्कार नॉर्वे के राजा द्वारा प्रस्तुत किया गया है और अक्सर इसे गणित का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है? तो याद रखिएगा कि गणित का नोबेल पुरस्कार आपका एबेल प्राइज़ को कहा जाता है और ये जो है नॉर्वे के राजा द्वारा प्रस्तुत किया गया था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि प्रत्येक वर्ष कितने नोबेल आपके पुरस्कार दिए जाते हैं? तो प्रत्येक वर्ष कितने क्षेत्रों में, इसका मतलब ये है कितने क्षेत्रों में आपका जो है नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार प्रत्येक वर्ष आपके छः क्षेत्रों में दिए जाते हैं। कौन-कौन से वो छः क्षेत्र हैं वो आपको याद रखना ही पड़ेंगे। पहला आपको याद रखना है चिकित्सा के क्षेत्र में आपका जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। उसके बाद आपका भौतिकी के क्षेत्र में दिया जाता है, भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। भौतिक विज्ञान के बाद आपका जो है रसायन विज्ञान के क्षेत्र में भी दिया जाता है, भौतिक विज्ञान रसायन विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। और आपके जो हैं आप साहित्य के क्षेत्र में भी दिया जाता है। किसके क्षेत्र में? साहित्य के क्षेत्र में। और शांति के क्षेत्र में भी आपका नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और लास्ट बट not least आपको याद रखना है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में आपका नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः हो गए। ये छः क्षेत्र हैं जिन क्षेत्रों में आपका जो है बेसिकली ये पुरस्कार दिया जाता है। आंसर क्या होगा? थर्ड। क्वेश्चन आपसे है कि गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा कि गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम जो पुरस्कार है ये बेसिकली आपकी पत्रकारिता से संबंधित है। किससे? पत्रकारिता से संबंधित है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा जलवायु परिवर्तन एवं पर्यावरण है, और ये हमारा लास्ट टॉपिक होता है जनरल अवेयरनेस का। और इस टॉपिक में आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने इंक्लूड की हैं। जैसे मैंने यहाँ पर क्या-क्या शामिल किया है, ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में, अभ्यारण्य के बारे में, बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में, और साथ ही साथ जो आपके राष्ट्रीय पार्क हैं उनके बारे में सारी चीज़ें यहाँ पर शामिल की गई हैं। सो आइए इनको देख लेते हैं। सबसे यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपसे ये है कि निम्नलिखित प्रदूषक एजेंटों में से कौन सा एजेंट जो है ओजोन परत के छेद बनाने के लिए जिम्मेदार है? तो ओजोन परत में छेद बनाने के लिए जो जिम्मेदार है वो आपका, आप सभी को पता है एफ सी है जिम्मेदार। कौन सा है? सी एफ सी आपका जिम्मेदार है, याद रखिएगा। ओजोन परत जो है आपके समताप मंडल में पाई जाती है। आपको तो ये पता ही होगा, मैंने आपको जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं उनमें बताया है, अभी तो खैर ऐसी कोई जिक्र हुई नहीं है। तो जो समताप मंडल है, समताप मंडल में जो है आपका ओजोन परत आपकी पाई जाती है। लगभग आपके इसकी जो ऊंचाई है पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर की ऊंचाई पर आपका पाया जाता है। और ये जो ओजोन परत होती है तो ये आपकी जो सूर्य की किरणें होती हैं, सूर्य की किरणों से जो आने वाली बेसिकली जो विनाशकारी रेडिएशन होती हैं जो हमारे बॉडी को हार्म करती हैं, उन सभी को जो है पृथ्वी पर आने से रोकती हैं, मतलब हमारी सुरक्षा करती हैं ये, ठीक। और इस परत के क्षरण में, ओजोन परत के क्षरण में ये हमारे लिए अच्छा कार्य कर रही है, हमें ये जो है आपका जो है एक विनाशकारी रेडिएशन से बचाती है। लेकिन इसी परत का जो है क्षरण हो रहा है धीरे धीरे, तो इसमें सबसे ज़्यादा जो योगदान है वो वो सी एफ सी का है। किसका है? C F C. C F C यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्या? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का सबसे ज़्यादा योगदान है इसमें, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं जो कि आपसे है कि निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस नहीं है। हरित गृह गैस आपसे पूछा गया है। हरित गृह गैस का मतलब है ग्रीन हाउस गैस। तो ग्रीन हाउस गैसेस में आपका सी एफ सी आता है। क्या आता है? सी एफ सी आता है। कार्बन डाइऑक्साइड आता है आपका, C F C, carbon dioxide, carbon dioxide. और क्या आता है आपका? जलवाष्प आता है। और जलवाष्प के अलावा आपका जो है कार्बन हेक्साक्लोराइड आता है, मीथेन आता है, carbon hexachloride, carbon hexachloride, carbon hexa fluoride है, ठीक है, कार्बन हेक्सा फ्लोराइड आता है। और आपका क्या आता है? नाइट्रस ऑक्साइड आता है, नाइट्रस ऑक्साइड। अभी एक दो दिन पहले आप लोगों को करंट अफेयर्स में मैंने कुछ ऐसा जिक्र हुआ था तो वहाँ पर बताया हुआ था, तो थोड़ा बहुत आपको याद होगा। ये सब हमारी किस में आती हैं? हमारी ग्रीन हाउस गैसेस में आती हैं। नाइट्रोजन हमारा कभी भी ग्रीन हाउस गैस में नहीं आता है, तो आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, इराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बताइए आप लोग, इराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान हमारा किस राज्य में है? तो ये केरल राज्य में स्थित है। कहाँ पर? केरल राज्य में स्थित है। ये जो आपका राष्ट्रीय उद्यान है, लुप्तप्राय प्राणी नीलगिरी तहर जो है आपका, कौन सा? नीलगिरी तहर, नीलगिरी तहर, नीलगिरी तहर, नीलगिरी तहर के लिए जाना जाता है इराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, इनमें से कौन सा अजैविक नहीं है? अजैविक नहीं है छांटना है। आपके जो घटक होते हैं वो दो घटक होते हैं, एक होता है जैविक घटक, दूसरा होता है अजैविक घटक। तो आपके अजैविक घटक में आपके क्या आते हैं? जैसे पानी आता है, हवा आता है, मृदा आता है। कवक आपका जैविक घटक में आता है। कौन? कवक। कवक किस में आता है? ये जैविक घटक में आता है आपका, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, भारत में कुल कितने जैव मंडल हैं? यानी कि आपसे जैव मंडल, संरक्षित जैव मंडल अगर कहा जाएगा तो वो ज़्यादा ठीक लगेगा। भारत में कुल कितने संरक्षित जैव मंडल बायोस्फीयर रिजर्व हैं? बायोस्फीयर रिजर्व जिन्हें आप कहते हैं, तो भारत में कुल आपके अट्ठारह हैं। कितने हैं भारत में कुल? कितने आपके वायुमंडल बायोस्फीयर रिजर्व हैं? 18 है। कितने? 18 है। तो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों की संख्या तो आपकी 18 है, लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ सीखना है जो बहुत महत्वपूर्ण है। इनमें से केवल 11 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जो हैं इनको आपका संरक्षण दिया गया है। याद रखिएगा कितने क्षेत्रों को? 11 को आपका संरक्षण दिया गया है। कितने को? 11 को। ठीक, यहाँ पर एक चीज़ करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ 11 नहीं है, यहाँ पर 12 है। ठीक है, कितना है? 12 है। लेटेस्ट देखा जाए 2020 तक के हिसाब से तो आपका जो है 12 है यहाँ पर। तो 12 आपके जो हैं जैवमंडल रिजर्व ऐसे हैं जिनको आपके यूनेस्को के एम ए बी प्रोग्राम, ये एम ए बी प्रोग्राम क्या है? ये एम ए बी प्रोग्राम का पूरा नाम है आपका मैन एंड बायोस्फीयर। ध्यान से सुनिएगा, man and biosphere, man and biosphere. M A B programme के अंतर्गत कितने आपके जो हैं बायोस्फीयर रिजर्व को शामिल किया गया है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। तो केवल 12 को ही शामिल किया गया है, हैं तो आपके टोटल 18, लेकिन 12 को एम ए बी प्रोग्राम के अंतर्गत शामिल किया गया है। यूनेस्को ने आपके जैवमंडल संरक्षण के लिए एक प्रोग्राम शुरुआत किया जिसका नाम है M A B. M A B की शुरुआत जो है आपके यूनेस्को के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा की गई थी। किसके लिए? आपके जो हैं जैवमंडल जो आपके हैं जैवमंडल संरक्षण के लिए। किसके लिए? जैवमंडल संरक्षण के लिए, जैवमंडल संरक्षण के लिए, जैवमंडल संरक्षण के लिए एम ए बी प्रोग्राम की शुरुआत यूनेस्को ने की थी। ठीक, तो आपका आंसर 18 होगा। और मैं आपको एक बार बता देती हूँ, ऐसे बता देती हूँ, आप लोग लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। शीत मरुस्थल आपका हिमाचल प्रदेश में है, नंदा देवी उत्तराखंड में है, कंचनजंगा सिक्किम में है, दिबांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश, डिब्रू सैखोवा असम, नोकरेक मेघालय, सुंदरबन पश्चिम बंगाल, सिमलीपाल उड़ीसा, ग्रेट निकोबार अंडमान निकोबार में है, श्रीशैलम शेषाचलम आंध्र प्रदेश में है, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में है, अगस्तमलाई केरल और तमिलनाडु की सीमा पर है। नीलगिरी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, सो हम नीलगिरी का याद रखेंगे ज़रूर से कि नीलगिरी जो है हमारा केरल, ध्यान से सुनिएगा, नीलगिरी केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, इन तीन राज्यों की आपकी सीमा पर है। और आपको याद रखना है अगस्त मलाई भी, अगस्त मलाई ये जो है आपका केरल और तमिलनाडु की सीमा पर है। किसकी? केरल और आपके तमिलनाडु राज्य की सीमा पर है। पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है, याद रखिएगा। पन्ना मध्य प्रदेश में, अचानकमार अमरकंटक ये आपको याद रखना है, ये भी आपका बॉर्डर पर है। किस पर है? बॉर्डर पर है अचानकमार अमरकंटक, अचानकमार अमरकंटक। तो ये किन दो राज्यों की सीमा पर है? मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और आपके छत्तीसगढ़ की सीमा पर है। ठीक, सो मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपसे पूछा गया दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो याद रखिएगा दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य, दांडेली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है आपका ये बेसिकली हमारे कर्नाटक राज्य में स्थित है। किसमें? कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, निम्नलिखित में से कौन सा एजेंडा 21 की सही परिभाषा है? आप लोग बताइए कौन सा इनमें से सही परिभाषा होगी। यह अधिकारों की रक्षा हेतु सरकारी योजना है। यह नाभिकीय निशस्त्रीकरण पर 21 अध्यायों की पुस्तक है। 21वीं शताब्दी में विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना है। दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन की आगामी बैठक के अध्यक्ष हेतु एक एजेंडा है। तो आपको समझ आ गया होगा कि ये बेसिकली पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना थी एजेंडा 21।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि पारिस्थितिकी तंत्र के तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है इसमें आपके जो तत्व होते हैं इनके चक्रण को जैव भू रासायनिक चक्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जैव भू रासायनिक चक्र। ये टर्म आपको याद रखना है। कई लोगों को ये टर्म जो है ये गड़बड़ कर देते हैं, कई बार उनको कर देते हैं भू रासायनिक चक्र कर देते हैं, तो ये जैव भू रासायनिक चक्र है, जैव भू रासायनिक चक्र है। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में कि भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो भद्रा वन्यजीव जो अभ्यारण्य है ये आपके कर्नाटक में है। कहाँ पर है? कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है दुधवा नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि दुधवा नेशनल पार्क आपकी उत्तर प्रदेश में है, एकमात्र यूपी का एकमात्र जो है आपका नेशनल पार्क है दुधवा नेशनल पार्क। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पशु साम्राज्य को क्या कहते हैं? तो आपका क्या कहते हैं? फौना कहते हैं। क्या कहते हैं? फौना। और किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले आपके जो हैं पौधों का जो साम्राज्य होता है उसे फ्लोरा कहते हैं। क्या कहते हैं? Flora. Flora and fauna. Flora किसे कहते हैं? जब जहाँ पर हमारे पौधों का साम्राज्य, F L O R A flora. Fauna जहाँ पर पशुओं वाला साम्राज्य, किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाला पशु साम्राज्य, किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पौधों का साम्राज्य फ्लोरा। ओके, फौना क्या होता है? पशु साम्राज्य होता है, याद रखेंगे आप लोग। ठीक, अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, आप आ, ये आपका गलत लिखा हुआ है यहाँ पर, ये थट्टेकड़ है, ठीक है, थट्टेकड़, थट्टेकड़, थट्टेकड़ पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा ये थट्टेकड़ पक्षी अभ्यारण्य आपका केरल में स्थित है, केरल के एर्नाकुलम जिले में। कहाँ पर? तेल केरल के एर्नाकुलम जिले में, एर्नाकुलम जिले में आपका स्थित है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था, तो किसने किया था सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग? एजी टॉन्सले ने किया था। पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम आप जिसे कहें, eco S Y S T E M, ecosystem शब्द का प्रयोग सबसे पहले टॉन्सले ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे स्व स्थानीय संरक्षण की विधियों के बारे में है। एक बार मैं स्व स्थानीय का मतलब समझा देती हूँ। स्वस्थानीय का मतलब होता है उसी जगह पर संरक्षण। जैसे मैं घर पर हूँ, अपने घर में घर में हूँ, तो मुझे घर पर संरक्षण दिया जाएगा, तो वो स्वस्थानीय संरक्षण हुआ। मान के चलिए मैं घर पर सुरक्षित नहीं हूँ तो मुझे कहीं और ट्रांसफ़र करवा दिया जाए, कहीं पे मान के चलिए मुझे जैसे प्रयागराज ट्रांसफ़र करवा दिया गया, तो ये क्या हुआ कि घर में मैं सुरक्षित नहीं थी इसीलिए यहाँ पर ट्रांसफ़र करवा दिया, तो ये क्या हो गया, यहाँ पर ट्रांसफ़र हुआ है मेरा कहीं और, तो ये बाह्य स्थानीय संरक्षण हो गया। क्या हो गया? बाह्य स्थानीय संरक्षण, मतलब कहीं और ले जाके संरक्षण प्रदान करना, उसी जगह पर संरक्षण स्वस्थानीय संरक्षण होता है। तो स्वस्थानीय संरक्षण में आपका जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र आते हैं, राष्ट्रीय अभ्यारण्य आते हैं, राष्ट्रीय पार्क आते हैं, ये सभी हमारे स्वस्थानीय संरक्षण की विधियाँ हैं। बाह्य स्थानीय संरक्षण अभी आपको बताया, बाह्य स्थानीय का मतलब है जब किसी आपके जो हैं जीव जंतु पर ज़्यादा खतरा रहता है तो उसको बाह्य स्थानीय संरक्षण प्रोवाइड किया जाता है, मतलब कहीं और जाके फिर उसको स्थापित किया जाता है। जीन बैंक, बीज बैंक, चिड़ियाघर, वनस्पतिक उद्यान, ये सभी उदाहरण हैं आपके बाह्य स्थानीय संरक्षण के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो याद रखिएगा भारत का सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय पार्क है वो हेमिस्क राष्ट्रीय पार्क है। कौन सा है? हेमिस्क राष्ट्रीय पार्क है। और यहाँ पर तो ऑप्शन ही नहीं दिख रहा, तो इनमें से आप एक को क-, जो है कट कर लीजिएगा, दाचीगाम को कट करके यहाँ पर कर लीजिएगा। कौन सा राष्ट्रीय पार्क? हेमिस्क राष्ट्रीय पार्क। हेमिस्क, हेमिस्क राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क जो है हेमिस्क राष्ट्रीय पार्क है और ये लद्दाख में स्थित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लद्दाख में स्थित है भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क। ठीक, दाचीगाम राष्ट्रीय पार्क किस लिए प्रसिद्ध है? तो दाचीगाम जो राष्ट्रीय पार्क है ये पहले तो ये पता होना चाहिए कि ये किस लिए प्रसिद्ध है और कहाँ पर है। तो ये कश्मीरी हंगुल स्टैग के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। ये जम्मू कश्मीर में है। कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में आपका, याद रखिएगा। और ये कश्मीरी हंगुल स्टैग के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारत का पहला राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो भारत का जो पहला राष्ट्रीय पार्क है आपका वो आपका कौन सा है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क है। कौन सा है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क है, याद रखिएगा। जो कि आपका कहाँ पर है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क हमारा उत्तराखंड में है। कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। और इसी जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क को वर्तमान में हम हेली जो आपका हेली राष्ट्रीय उद्यान है इसके नाम से भी जानते हैं। तो इसका अन्य नाम क्या है? हेली है। ठीक, और हेली का ही परिवर्तित नाम है आपका कार्बेट जो है राष्ट्रीय उद्यान, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? बताइए आप लोग, भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य आपसे पूछा गया है। तो भारत का जो सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है वो आपका कच्छ डेजर्ट वन्यजीव अभ्यारण्य है, जो कि आपके कहाँ पर है? ये हमारा गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात में कच्छ डेजर्ट वन्यजीव अभ्यारण्य। ठीक, उसके अलावा यहाँ पर आपको पिट्टी एवं गूंज दिख रहा है। पिट्टी एवं गूंज जो आपका है ये लक्षद्वीप में है। कहाँ पर है? लक्षद्वीप में है। और इसके बारे में आपको ये याद रखना है कि भारत का सबसे छोटा, ये सबसे छोटा आपका जो है, सबसे छोटा, सबसे छोटा आपका वन्यजीव अभ्यारण्य है। वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? यही है हमारा, कौन सा आपका पिट्टी एवं गूंज है। ठीक, हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य ये आपका कहाँ पर है? तो ये हमारे यूपी के मेरठ में स्थित है। पटना वन्यजीव अभ्यारण्य, तो ये पटना मत कर दीजिएगा, ये एटा में है। कहाँ पर है? एटा में है। ये यूपी का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है आपका, कौन सा? पटना वन्यजीव अभ्यारण्य। हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य यूपी का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। यूपी में टोटल 25 वन्यजीव अभ्यारण्य है। सबसे बड़ा हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य मेरठ में है। सबसे छोटा पन-, पटना वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि आपके कहाँ पर है? एटा में है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने वन्यजीव आपके अभ्यारण्य हैं? तो अभी आपको बताया 25 है, याद रखिएगा।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है, क्वेश्चन है आपसे, यूपी का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो यूपी का सबसे बड़ा अभ्यारण्य हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य है। कौन सा है? हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि आपके मेरठ में है। कहाँ पर है? मेरठ में है। पटना वन्यजीव अभ्यारण्य ये एटा में है और ये हमारा यूपी का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है। कौन सा है? ये सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है, सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य यूपी का, ठीक है, याद रखिएगा, यूपी का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक, कौन सा है? पटना वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक। दुधवा तो ये आपका नेशनल पार्क है, जो कि आपके यूपी का एकमात्र नेशनल पार्क है और ये जो है हमारा यूपी के लखीमपुर में है। कहाँ पर है? यूपी के लखीमपुर में है, लखीमपुर, याद रखिएगा, यूपी के लखीमपुर में है आपका Dudhwa national park. Next question आपसे है कि पिट्टी एवं गूंज आइलैंड अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो पिट्टी एवं गूंज के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये कहाँ पर है, ये हमारा लक्षद्वीप में है। कहाँ पर है? लक्षद्वीप होता है, लक्ष्य नहीं होता है, लक्षद्वीप होता है, ठीक है। तो लक्षद्वीप में है हमारा पिट्टी एवं गूंज आइलैंड अभ्यारण्य। और ये इसके बारे में ये विशेषता है कि ये भारत का, ये आपकी पूरे भारत की बात की जा रही है, भारत का सबसे छोटा, भारत का सबसे छोटा, सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है, सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है। तो याद रखिएगा आप लोग पिट्टी एवं गुंज के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि यूनेस्को द्वारा जैवमंडल संरक्षण के लिए शुरू किया गया। तो मैं आपको शुरुआत में ही बता चुकी हूँ कि जैवमंडल संरक्षण के लिए आपका एम ए बी कार्यक्रम शुरू किया गया था। कौन सा एम ए बी कार्यक्रम आपका शुरू किया गया था? किसके द्वारा? आपके यूनेस्को के द्वारा एम ए बी कार्यक्रम शुरू किया गया। एम ए बी का मतलब है man and biosphere, man and biosphere, man and biosphere. कब आपका ये शुरू किया गया था? ये महत्वपूर्ण है, 1971 में, याद रखिएगा 1971 में आपका ये प्रोग्राम शुरू किया गया था आपके यूनेस्को के द्वारा जैवमंडल संरक्षण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, अचानकमार अमरकंटक जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में है? तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये हमारा किस राज्य में है। ये हमारा दो राज्यों में है। कहाँ कहाँ पर? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है, याद रखिएगा। बॉर्डर वाला आपसे पूछा जाता है तो वो आप देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि भारत का पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो भारत का पहला जो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है वो आपका कौन सा है? नीलगिरी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भारत का पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हमारा नीलगिरी है। कौन सा? नीलगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारत का सबसे नवीन, वो तो आपसे सबसे पुराना पूछा गया था, सबसे प्राचीन का है या पहला का है, तो वो आपका प्राचीन हो गया। अब तो सबसे नवीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र अगर आपसे पूछा जाए तो सबसे नवीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जो हमारा 2021 में बना है, याद रखिएगा कौन सा बना है हमारा? पन्ना बना है। कौन सा? पन्ना, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र आपका कच्छ का रण है। कौन सा है? कच्छ का रण है। सबसे छोटा आपका डिब्रू सैखोवा है। ये हमारा भारत का सबसे छोटा, भारत का सबसे छोटा भारत का सबसे छोटा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, आरक्षित क्षेत्र कौन सा है हमारा? डिब्रू सैखोवा। याद रखिएगा आप लोग, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि यूनेस्को की सारणी में शामिल पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो यूनेस्को की सारणी में जो आपका पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र शामिल हुआ था, याद रखिएगा, वो भी आपका नीलगिरी ही था। कौन था? आपका नीलगिरी था। सन 2000 में इसको शामिल किया गया था। याद रखिएगा कि यूनेस्को की सारणी में नीलगिरी ही शामिल हुआ। भारत का पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हमारा नीलगिरी है और यही हमारा यूनेस्को की जो सारणी है इसमें भी शामिल हुआ था। याद रखेंगे आप लोग, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, यूनेस्को की सारणी में शामिल आपका सबसे नवीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो आप देख ही चुके हैं कौन सा है, पन्ना है, अभी आपको मैंने बताया हुआ है। ठीक, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर जूलॉजिकल गार्डन कहाँ पर स्थित है? तो भारत का सबसे बड़ा जो चिड़ियाघर जूलॉजिकल गार्डन है ये कोलकाता में है। कहाँ पर है? Kolkata. Very very important, Kolkata. Next question आपसे है, वन्यजीव अभ्यारण्य को घोषित करने की शक्ति किसके पास है? आप बताइए आप लोग, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि वन्यजीव अभ्यारण्य को घोषित करने की शक्ति किसके पास है? तो आपके जो वन्यजीव अभ्यारण्य है इनको घोषित करने की शक्ति केवल और केवल केंद्र सरकार के पास है। किसके पास है? केंद्र सरकार के पास है। याद रखिएगा आप लोग, केंद्र सरकार के पास है। आई यू सी एन का पूरा नाम आपसे पूछा गया है, किसका? आई यू सी एन का। देख लेते हैं आई यू सी एन का पूरा नाम। आई यू सी एन का पूरा नाम है आपका international union for nature conservation. लिख लीजिएगा आप लोग, international I N T E R N A T I O N L, international union union for for conservation C O N S E R V A T I O N, conservation of nature, nature. ठीक, तो आपको कौन सा ऑप्शन यहाँ पर मैच हो रहा है देख लीजिए, international union for conservation nature आपका फर्स्ट ही ऑप्शन मैच हो रहा है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि रेड डेटा बुक किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो रेड डेटा बुक है आपका, ये आपका आई यू सी एन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। किसके द्वारा? आपके आई यू सी एन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। अगर आपसे आई यू सी एन का पूरा नाम पूछा जाए तो वो तो आपने जान लिया है, लेकिन आई यू सी एन का जो आपका आई यू सी एन का जो आपका हेडक्वार्टर है वो आपके लिए महत्वपूर्ण है, मैं बताना भूल गई। याद रखिएगा इनका हेडक्वार्टर ग्लैंड में है। कहाँ पर है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इनका हेडक्वार्टर है आई यू सी एन का। ठीक, और इनके द्वारा जो है रेड डेटा बुक प्रकाशित की जाती है। इसमें आपकी नौ सूचियाँ होती हैं। कितनी? नौ सूचियाँ इसमें होती हैं, याद रखिएगा। और इसमें आपके दो तरीके के पेज होते हैं, एक रेड होता है, एक आपका ग्रीन होता है। रेड में आपकी संकटग्रस्त प्रजातियों को अंकित किया जाता है और इसमें ग्रीन में आपकी संकटमुक्त प्रजातियां जो होती हैं इनको अंकित किया जाता है। याद रखेंगे आप लोग। ठीक, मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे कि सर्वाधिक बाघ किस राज्य में है? तो ये तो बहुत कॉमन क्वेश्चन हो गया अब आपके लिए। सर्वाधिक बाघों वाला आपका राज्य मध्य प्रदेश है। कौन है? मध्य प्रदेश है। सबसे ज़्यादा बाघ जो हैं आपके यहीं पर हैं। और एमपी को आपका टाइगर स्टेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। याद रखिएगा, टाइगर स्टेट आपका कहा जाता है किसको? एमपी को।
ठीक, सो मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपसे पूछा गया सबसे कम बाघ किस राज्य में है? तो सबसे कम बाघ आपके गोवा में है। कहाँ पर है? गोवा में है। ठीक, अगर यूपी की बात करें तो यूपी में आपके लगभग 125 से आपके 130 के लगभग आपके जो हैं बाघ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, सफ़ेद बाघ किस राज्य में पाए जाते हैं? तो बहुत महत्वपूर्ण है, सफ़ेद बाघ जो हैं आपके उड़ीसा में पाए जाते हैं और उड़ीसा में आपके नंदन फानन में पाए जाते हैं। कहाँ पर? नंदन फानन, नंदन फानन में आपके पाए जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सफ़ेद बाघ हमारे उड़ीसा के नंदन फानन में पाए जाते हैं, याद रखिएगा। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन था, सो बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। ये रहा आपका पूरा का पूरा मैराथन का है, आप या फिर जो भी कहना चाहें इसको कह सकते हैं। ये मैंने एक टाइम में रिकॉर्ड किया है, आप सोच नहीं सकते हैं मैं तब से बैठी हुई हूँ। सो इतनी मेहनत को देखते हुए आपकी तरफ से एक छोटा सा लाइक और एक शेयर बनता है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।